नमस्ते भाई, गुड मॉर्निंग, राम राम, कैसे हैं आप सभी लोग? और इस क्लास को देखने वाले बच्चे का एक ही सपना कि उसके मां बाप उसको वर्दी में देखे, इसी महीने में देखें, इसी सर्दी के सीजन में देखें, इन्हीं वैकेंसीज में देखें। और उसके लिए हम मेहनत कर रहे हैं सब बच्चे मिलकर, और उनके साथ साथ मैं भी मेहनत कर रहा हूं। मेरा यह सपना है कि जिन बच्चों को गणित से बहुत ज्यादा डर लगता है और उन्होंने कभी जीवन में गणित नहीं पढ़ा है, तो ये एक कमजोरी उनका, ये एक सब्जेक्ट उनकी नौकरी में, उनकी जो है, जो आगे उनका फ्यूचर बन सकता है, उनकी वर्दी में, उनकी जॉब में रुकावट ना बने, और मैं उस रुकावट को पूरी तरीके से दूर करूंगा। ठीक है, और मैं आपको आश्वस्त करता हूं कि आप 20 के 20 क्वेश्चंस ठीक करके आएंगे अगर आप इन क्लासेस को शुरू से लेकर आखिर तक देख लो। आज की हमारी यूपी कांस्टेबल की सीरीज की 8वीं क्लास है, इसकी प्लेलिस्ट बन गई है। ठीक है, आज एक बहुत अच्छा दिन है, आज राष्ट्रीय युवा दिवस है। आज राष्ट्रीय युवा दिवस है मेरे दोस्त, और इसे हम स्वामी विवेकानंद जी के जन्म दिवस के अवसर पे मनाते हैं। बहुत ये हमारे जितने भी युवा हैं देश के, उनके लिए एक प्रेरणा स्रोत होने चाहिए। मैं भी इनसे बहुत ज्यादा इंस्पायर होता हूं। इनकी एक बात बहुत फेमस है, उठो जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। ये बात एक सेंटेंस की, लेकिन इसमें बहुत गहरी चीज छुपी हुई है, क्योंकि ये, ये जो बात है इसको केवल एक जवान व्यक्ति पूरा कर सकता है। उठना है, जागना है और तब तक मेहनत करनी है जब तक जो भी आपका लक्ष्य है वो पूरा ना हो जाए। और आपका लक्ष्य तो बहुत मामूली सा है। हमारे देश की आबादी 140 करोड़ हो गई, जिसमें आ, आ, लगभग आधे युवा ही हैं, उनमें से बहुत सारे नौकरी की तैयारी कर रहे हैं। अगर हमारे देश का युवा अपनी जवानी के कीमती साल, है ना, पांच पांच दस दस साल अगर नौकरी ही की तैयारी करता रहेगा, तो वो जीवन की जो बाकी चीजें वो कब देखेगा? वो दुनिया कब घूमेगा? वो दूसरों की मदद कब करेगा? वो अपने गांव वालों की कब मदद करेगा? वो अपनी फैमिली के साथ कब समय बिता पाएगा? वो खुद कब अपने को टाइम दे पाएगा? वो हमारे देश में इतने सारे पर्यटन घूमने की चीजें वो कब देख पाएगा अगर वो आठ आठ दस दस साल कल तैयारी करता रहेगा? तो मेरे इस देश के सभी युवा से यही आग्रह है कि नौकरी लो जल्दी और जवानी का समय बचाओ और जवानी का समय एक प्रोडक्टिव अच्छी चीज में लगाओ, अपने आप पे इन्वेस्ट करो, अपने घर वालों पे इन्वेस्ट करो। सरकारी नौकरी इतनी वैल्यूएबल नहीं है कि उसके लिए आठ दस साल इतना समय दिया जाए। जवानी खत्म होगी तो फिर फायदा क्या? जीवन एक ही बार मिलता है, इसको ढंग से जियो। ठीक है भाई, तो विवेकानंद जी की इस बात का बहुत ज्यादा आपको मान रखना है। ठीक है भाई, एक बात और है उनकी कि विनम्र बनो, विनम्र बनो, हमेशा हम्बल रहो। कोई बड़ा छोटा गरीब अमीर आप जैसे भी मिले आप उससे खुले दिल से मिलो, हंस के मिलो। साहसी बनो, है भाई, बेवजह के आपको काम करने नहीं, लेकिन जो काम करने योग्य है उसको करने की हिम्मत जुटाओ। और शक्तिशाली बनो, अपने आपको कम से कम इतना पावरफुल तो बनाओ कि कोई ऐरा गहरा रास्ते पे चलते हो आपको जो है डांट झपट ना कर दे, आपके साथ कोई लड़ाई करने की हिम्मत ना करे बेवजह, ना आपके घर वालों को ना आपको कोई उल्टा सीधा बोल पाए। ये तीन काम आपको अपने जीवन में जरूर करने हैं, ठीक है भाई। चलिए, केवल नौकरी ले लेना, शादी कर लेना, शादी के बाद दो बच्चे पैदा कर लेना, यह जीवन का मकसद नहीं होना चाहिए इंसान के जीवन इससे बहुत आगे है, ठीक है भाई। चलिए शुरू करते हैं हम आज की कहानी, पार्टनरशिप साझेदारी। ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, ढंग से पढ़िएगा इसको मेरे दोस्त। और आज की क्लास बहुत ज्यादा इस पे सवाल नहीं है मेरे प्यारे भाई, बहुत कम वैरायटी इस पे बनती है, मात्र 25 से 30 सवालों में ये चैप्टर समाप्त हो जाएगा, ठीक है। यूपी कांस्टेबल की जो पिछला पेपर हुआ था 2019 में, उसमें इस पे 12 सवाल आ रखे थे। 12 सवाल भी मैं आपको यहां पे सारे के सारे सॉल्व करवाऊंगा। वीडियो को शेयर कर दीजिए मेरे दोस्तों, लाइक आपको साथ साथ करते रहना है, ध्यान से सुनेगा। पार्टनरशिप साझेदारी, बहुत सारे बच्चे इस चैप्टर को हल्के में लेते हैं, लेकिन सवाल इसका पेपर में बनता नहीं है मेरे दोस्त। तो सवाल बनाना सीखना है तो ये लेक्चर आपको शुरू से आखिर तक देखना है। और जितना मैंने पढ़ा दिया केवल उतना काफी है, जितने मैंने सवाल करा दिए अगर आपने वो भी कर लिए तो सवाल कब आप पेपर में कर ले जाओगे, ठीक है। ध्यान से सुनेगा। पार्टनरशिप साझेदारी, देखिए साझेदारी जो है दो प्रकार की होती है, सरल साझेदारी और मिश्रित साझेदारी। अब आप कहोगे कि जी सरल साझेदारी क्या है? देखिए जब भी कोई बिजनेस व्यापार शुरू करते हैं तो उसमें कुछ पार्टनर कुछ साझेदार होते हैं, ठीक है भाई। अगर सारे पार्टनर, सपोज तीन पार्टनर है, हर आदमी बराबर पैसा लगाता है, इसने भी पांच हजार रुपए लगाए, मैंने भी पांच हजार रुपए लगाए, आपने भी पांच हजार रुपए लगाए, सबने बराबर समय के लिए काम किया। ये भी एक साल काम कर रहा है, ये अब मैं भी एक साल काम कर रहा हूं, आप भी एक साल काम कर रहे हैं, सबने बराबर पैसा लगाया, सब बराबर समय दे रहे हैं बिजनेस को, तो ये सरल साझेदारी है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, ठीक है नहीं। लेकिन प्रॉब्लम है मिश्रित साझेदारी, कंपाउंड पार्टनरशिप। अभी मिश्रित साझेदारी क्या है? जब एक बिजनेस में बहुत सारे पार्टनर है, ऐसा होता है कि किसी आदमी ने एक लाख रुपए लगाए, किसी आदमी ने बिजनेस में दो लाख रुपए इन्वेस्ट करे, किसी आदमी ने पांच लाख रुपए इन्वेस्ट करे। हर आदमी अलग अलग पैसा इन्वेस्ट कर रहा है। कोई आदमी तो ऐसा जो दो महीने में ही काम छोड़ के भाग गया, कोई आदमी ऐसा छह महीने तक काम कर रहा है, कोई आदमी ऐसा जिसने पूरे साल भर काम किया है। तो पैसा भी अलग अलग लगा रहे हैं, समय भी अलग अलग है, तो इसे हम बोलते हैं कंपाउंड साझेदारी। अब देखो, आदमी व्यापार बिजनेस किस लिए करता है? पैसा कमाने के लिए, लाभ कमाने के लिए, प्रॉफिट के लिए। प्रॉफिट के लिए। अब दो चीजें होती हैं दोस्तों, ध्यान से सुनेगा, एक पैसा और दूसरी समय, एक निवेश पूंजी और दूसरा समय। ध्यान से सुनेगा मेरे प्यारे भाई, दो ही चीजें, इसके अलावा कुछ नहीं। बिजनेस करने के लिए दो चीजें चाहिए आपको, पैसा चाहिए और बिजनेस को समय देना, मेहनत करनी है, बस। बाकी आप अपने आप सीखते चले जाओगे, ठीक। ध्यान से सुनेगा दोस्त, जो आदमी व्यापार में जितना पैसा निवेश करेगा, जो जितना इन्वेस्टमेंट करेगा, जो जितनी पूंजी लगाएगा, उसको उतना ही लाभ देना चाहिए। आप बोलोगे हां जी सर, क्लियर है? आप बोलोगे बिल्कुल सही। ठीक है भाई, यानी कि लाभ सीधे अनुक्रमानुपाती होता है किए गए निवेश के। जो आदमी जितना ज्यादा निवेश करेगा उसको उतना ज्यादा लाभ मिलेगा। यानी कि मेरे दोस्तों जो बिजनेस के बाद जो लाभ होता है उसमें वो निवेश के अनुपात पे बांटा जाता है। क्लियर है? आप बोलोगे हां जी सर। दूसरी बात कि जो आदमी जितने ज्यादा समय के लिए काम करेगा, जो आदमी जितने ज्यादा समय तक टिक के व्यापार को आगे बढ़ाने की कोशिश करेगा, उसको उतना ही लाभ दिया जाएगा। भाई कोई आदमी दो महीने काम करता है, कोई छह महीने काम करता है, कोई साल भर बारह महीने काम करता है। ठीक है भाई, तो पैसा भी जो लाभ होगा वो भी इसी अनुपात में बांटा जाना चाहिए। आप बोलोगे हां जी सर बिल्कुल सही, यानी कि लाभ पूंजी और समय के अनुपात में बांटा गया है। गॉट इट? ये बहुत सिंपल सी बात है। आप बोलोगे हां जी सर। लाभ सीधे अनुक्रमानुपाती होता है पूंजी और समय की गुणा के। आप इन्वेस्टमेंट कितनी करी है आपने, समय कितना दिया, उसकी सीधी सीधी गुणा कर दीजिए मेरे दोस्तों, और आपको लाभ का अनुपात मिल जाएगा। दूसरी बात देखिए, तीन ही चीजें हैं, लाभ, पूंजी और समय। अगर मुझे मेरे दोस्तों इन्वेस्टमेंट पूंजी का अनुपात निकालना है तो समय उधर चला जाएगा, यानी कि पूंजी का अगर अनुपात मुझे निकालना है तो लाभ के रेशियो को समय के रेशियो से भाग देना पड़ेगा। बात क्लियर? आप बोलोगे हां जी सर एकदम क्लियर। अगर मुझे समय निकालना है, समय, तो समय कैसे निकलेगा भाई? बिजनेस में कितने समय के लिए पैसा लगाया है, तो पूंजी इधर आ जाएगी बटे में, यानी कि लाभ के अनुपात को लाभ को पूंजी से भाग देना पड़ेगा। ये कंसेप्ट सभी लोगों को समझ में आ गया? आप बोलोगे हां जी सर समझ में आ गया, इसमें कोई भी परेशानी नहीं है। यानी कि अगर मैं थोड़ा सा अंग्रेजी में लिख दूं तो मैं कह सकता हूं पी मतलब प्रॉफिट, आई मतलब इन्वेस्टमेंट पूंजी, और टी मतलब समय। ये एक नियम आपको ध्यान रखना है, इस एक नियम से आप सारे सवालों को सॉल्व कर सकते हो। अगर आपको इन्वेस्टमेंट का अनुपात निकालना है तो आपको प्रॉफिट को समय से भाग देना पड़ेगा। आपको समय का अनुपात निकालना है तो आपको लाभ के अनुपात को इन्वेस्टमेंट से भाग देना पड़ेगा। बहुत जनरल सी बातें हैं मेरे दोस्तों। जो आदमी बिजनेस में जितना पैसा निवेश करेगा उसको उतना ही लाभ दिया जाएगा। भाई मैंने एक लाख रुपए लगाए, आपने दो लाख रुपए लगाए, तीसरे आदमी ने पांच लाख रुपए लगाए, तो पांच लाख रुपए वाला तो ये कहेगा ना कि भाई मैंने ज्यादा पैसा लगाया, मुझे ज्यादा प्रॉफिट दो।
तो लड़ाई बच जाएगी। लड़ाई को शांत करने का तरीका क्या है? लड़ाई को शांत करने का तरीका है कि जो आदमी जितना जितना पैसा बिजनेस में लगा रहा है, जिसकी जितनी जमा पूंजी है, उसी अनुपात में पैसे को बांट दीजिए। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। अगर आपको एक कंसेप्ट समझ में आए हैं तो इसी कंसेप्ट पे बेस सवाल प्रीवियस ईयर में बने हैं। हाँ जी भाई, इन क्वेश्चंस की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, आप वहां पे जाओ। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है ऑफिशियल, आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। इस पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस की पीडीएफ भी मिलेगी आपको, और जो भी हमारी वीडियो अपलोड होती हैं, लाइव स्ट्रीम होती है, उनका लिंक भी यहीं पे जाता है। सब बच्चे इसको जरूर ज्वाइन कर लो, ठीक है। चलिए अब शुरू करते हैं हम कहानी को अपनी। सवाल नंबर एक, ये आप ही के एग्जाम का पूछा हुआ सवाल है, यूपी कांस्टेबल का बनाएं। वीडियो को शेयर कर दीजिए और साथ साथ लाइक भी करेंगे भाई। तीन साझेदार ए बी सी चार पांच छह के अनुपात में लाभ कमाते हैं। बोला है तीन साझेदार हैं ए बी सी चार पांच छह के अनुपात में लाभ कमाते हैं। लाभ में सी का हिस्सा ए से दो सौ रुपए अधिक है, तो उनके द्वारा प्राप्त लाभ ज्ञात करें। उनके द्वारा प्राप्त लाभ, देखिए तीन साझेदार हैं ए बी और सी, वो एक व्यापार में, एक बिजनेस में लाभ कमाते हैं चार पांच छह के अनुपात में, ठीक है। ये क्या किसका अनुपात दिया? लाभ का, कि तीन साझेदार ए बी सी लाभ कमाते हैं व्यापार में चार पांच छह के अनुपात में। आगे क्या बोला है? सी का हिस्सा ए से दो सौ रुपए अधिक है। सी का हिस्सा छह है, ए का चार है, तो सी का हिस्सा ए से कितना ज्यादा है? दो यूनिट ज्यादा है, और दो की वैल्यू इस सवाल में कितनी दी है? दो सौ रुपए दी है। सी का हिस्सा ए से दो सौ रुपए ज्यादा है। पूछा कुल लाभ क्या है, तो कुल लाभ कितना हो गया बच्चों, तीनों का मिलाकर, तीनों का कुल लाभ हो गया जी चार पांच नौ छह पंद्रह, चार पांच नौ छह पंद्रह। अगर दो की वैल्यू दो सौ रुपए सौ गुना, तो कुल लाभ होगा पंद्रह, पंद्रह की वैल्यू भी सौ गुना आएगी पंद्रह सौ रुपए, तो पंद्रह सौ रुपए का कुल लाभ है। बताओ दुनिया में इससे आसान सवाल कोई बन सकता है क्या? ये प्रीवियस सवाल था भाई, देख लो क्या इस सवाल का लेवल है, कोई लेवल इस सवाल का नहीं है। आगे चलेंगे, MTS का एक और सवाल आपके सामने बनाएं। पंद्रह सौ आया, वेरी गुड, हर एक बच्चे का आंसर आ गया सौ परसेंट जी। अगला सवाल, ये MTS की परीक्षा का अलग अलग एग्जाम के सवाल मैंने लिए रेलेवेंट जो पेपर में आ सकते हैं, बनाइए जी।
ए बी सी ने एक व्यवसाय शुरू किया, ए की पूंजी सी की पूंजी का सात गुना है, बी की पूंजी का, ए की पूंजी सी की पूंजी का सात गुना है और बी की पूंजी का दो गुना है। यदि लाभ सात हजार नौ सौ बीस रुपए है तो सी का हिस्सा ज्ञात करिए, सी का हिस्सा रुपए में बताइए। देखिए तीन लोग हैं ए बी सी, उन्होंने एक व्यापार शुरू किया। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर। इस सवाल में समय का कोई जिक्र नहीं है, समय के बारे में कुछ बोला है नहीं। जब इस सवाल में समय का कोई जिक्र नहीं है तो हम ये मानेंगे कि हर आदमी ने बराबर समय के लिए पैसा लगाया है। यानी कि मेरे दोस्तों जो उनकी पूंजी का अनुपात होगा लाभ भी उसी अनुपात में बांटा जाएगा। जिसने जितना इन्वेस्टमेंट किया उसी रेशियो में उसको लाभ प्रॉफिट मिलेगा। बोला ए की जो पूंजी है सी का सात गुना है और बी की, ए की जो पूंजी है सी का सात गुना है और बी की पूंजी का दुगना है। ध्यान से सुनिएगा, मैं एक ही लाइन में इस बात को कर सकता हूं अगर आप गौर से सोचो, अलग से लिखने की जरूरत नहीं है। ए की पूंजी सी का सात गुना है और बी की पूंजी का दुगना है। तो मेरे प्यारे भाई मुझे ए की जो पूंजी है बी का तो करनी है सात गुना और सी का करनी है दुगना, तो मुझे सात गुना भी करना है दुगना भी करना है। एक ऐसी संख्या बताओ जो सात से भी कटे और दो से भी कटती हो, चौदह। तो भैया मैंने मान लिया कि ए ने चौदह रुपए लगाए, चौदह रुपए मैंने मान लिया कि ए ने चौदह रुपए इन्वेस्ट करें, बी का सात गुना, तो फिर बी ने कितने रुपए इन्वेस्ट किए होंगे? दो रुपए। भाई दो का सात गुना करूंगा तभी तो चौदह आएगा, ठीक है भाई। आप सॉरी सी का सात गुना, ए ने जो है उल्टा लिख दिया मैंने भाई, ये ये उल्टा लिख दिया। ए ने जो है सी का सात गुना और बी का दुगना निवेश किया है, तो सात और दो दोनों से कटने वाला नंबर, अगर ए ने चौदह रुपए लगाए हैं सी का सात गुना, तो सी ने दो रुपए लगाए होंगे, दो का सात गुना चौदह। ए ने बी का दुगना निवेश किया है तो बी ने कितना निवेश किया होगा? सात। सात का दुगना करेंगे तभी तो चौदह आएगा। यानी कि मैंने डायरेक्ट ये निकाल लिया कि ये ए बी और सी की इन्वेस्टमेंट का अनुपात है। आ गया? आप बोलोगे हाँ जी सर। तो ए बी सी को लाभ भी इसी अनुपात में मिलेगा। तो थोड़ा सा अगर आप लॉजिक लगाओगे और दिमाग से सोचोगे तो आप अपनी कैलकुलेशन को कम कर सकते हैं, जल्दी कर सकते हैं। आप बोलोगे हाँ जी सर ये तो बहुत आसान हो गया। अब बोला है अगर कुल लाभ सात हजार नौ सौ बीस रुपए, कुल लाभ सात हजार नौ सौ बीस रुपए, पूछा है सी का हिस्सा ज्ञात करें। क्या पूछा आपसे? सी का हिस्सा ज्ञात करें। तो सी का हिस्सा कितना है? दो unit out of total. Total कितना? चौदह सात इक्कीस और दो तेईस, टोटल हो गया मेरे दोस्तों तेईस।
ये आ गया। तीनों का अनुपात निकालना ही पड़ेगा क्योंकि आपको टोटल प्रॉफिट दिया है। बताओ किससे जाएगा भैया? ये जाएगा मेरे दोस्तों यहां से तेईस से। कोई दिक्कत तकलीफ हो रही है इसमें? चौदह सात इक्कीस दो तेईस, हाँ भाई तेईस तिया उनहत्तर, हम्म, चौदह सात इक्कीस दो तेईस, छह सौ अस्सी। इसके ऑप्शन गलत लग रहे हैं भाई। तेईस तिया उनहत्तर, उनहत्तर के बाद मेरे दोस्तों यहां पे दस बज जाएगा एक सौ दो, ये तो कट ही नहीं रहा है, ये कट नहीं रहा है भैया। इस सवाल के ऑप्शंस गलत हैं। तेईस तिया उनहत्तर, रेशियो गलत लिया। एबीसी ने एक व्यापार शुरू किया, ए की पूंजी सी की पूंजी का स-, जो है सात गुना है, दो का सात गुना चौदह, और बी की पूंजी का दुगना है, and B capital is two times. अरे यार ये हिंदी में गलत लिखा है मैं यार, सवाल हिंदी में गलत लिखा है। तीन लोग हैं एबीसी, ए की जो कैपिटल है वो सी का सात गुना है और बी की जो कैपिटल है ए का दुगना है, बी की जो पूंजी है वो ए का दुगना है। ये सवाल यहां पे गलत लिखा है, ठीक है ना, ए लिखना चाहिए था मेरे दोस्तों, सॉरी। ए की पूंजी सी का सात गुना है और बी की पूंजी ए का दुगना। ए की पूंजी सी का सात गुना है, सी ने एक रुपए लगाया है तो ए ने सात रुपए लगाया है। अ-, अगली लाइन, बी की जो पूंजी है वो ए का दुगना है, बी की पूंजी ए का दुगना है, ए ने सात लगाया है तो बी ने कितना पैसा लगाया है, दुगना चौदह। ये रेशियो है मेरे दोस्तों एबीसी का, ठीक है ना, ये रेशियो है, गलत लिख दिया था। तो पूंजी का रेशियो ये है तो लाभ का अनुपात भी यही होगा। टोटल लाभ कितना है, सात हजार नौ सौ बीस रुपए कुल लाभ है। पूछा उसमें से सी का शेयर क्या होगा, तो सी का शेयर कितना है बच्चों, एक यूनिट बटे टोटल। टोटल क्या आएगा, सात चौदह इक्कीस और एक बाईस, ये बाईस आ जाएगा। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब चला जाएगा सीधा सीधा, ये बाईस से तो कट ही रहा है, बाईस तिया छियासठ मेरे दोस्तों, और ये बाईस छिक्का एक सौ बत्तीस, तीन सौ साठ रुपए। तो तीन सौ साठ रुपए सी का शेयर आ जाएगा। सभी बच्चों को समझ में आया बी ऑप्शन। बताया क्यों नहीं पहले आपने कि यहां पे ए आएगा, ठीक है, आपको दिक्कत नहीं, सभी को समझ में आया। MTS का सवाल था, बहुत अच्छा क्वेश्चन। आगे चलेंगे, एक और सवाल आपके सामने, सवाल नंबर तीन, वन लाइनर सवाल है, जैसे आपके पेपर में आए हैं बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन ले रहा हूं।
ठीक है भाई, इस डेढ़ घंटे की क्लास से एक सवाल आना है, मैं डेढ़ घंटे पढ़ाऊंगा, एक सवाल इस क्लास से आना है, इसलिए ढंग से पढ़ लीजिए जी। शेयर कर दो वीडियो को। एबीसी कोई बिजनेस शुरू करते हैं, एबीसी कोई बिजनेस शुरू करते हैं। एक और सवाल बोला, ए के इन्वेस्टमेंट का दुगना, बी के इन्वेस्टमेंट का तीन गुना और सी के इन्वेस्टमेंट का पांच गुना बराबर है। यदि एक साल में कुल साढ़े पंद्रह लाख रुपए का लाभ हुआ तो आपसे पूछा लाभ में बी का हिस्सा क्या है। इस सवाल में समय का कोई जिक्र नहीं है, तो जिस आदमी ने जितना इन्वेस्टमेंट किया होगा लाभ भी उसी अनुपात में होगा। एबीसी कोई बिजनेस शुरू करते हैं, बोला ए के निवेश का दुगना, सपोज ए ने ए रुपए लगाए, ए के निवेश का दुगना, बी के निवेश का तीन गुना, बी ने जो पैसा निवेश किया है उसका तीन गुना और सी ने जो पैसा इन्वेस्ट किया है उसका पांच गुना, ये बराबर हैं, ये तीनों आपस में बराबर हैं। अगर ये तीनों आपस में बराबर हैं, मुझे अनुपात तो मिला नहीं, अनुपात निकालना पड़ेगा। तो आप मुझे ये बताओ कि एबीसी की पूंजी का अनुपात क्या होगा, आप हमें ये बताओ। अनुपात वाली क्लास अगर आपने देखी है तो मैंने आपको समझाया कैसे करना है। भाई ए का निकालना है तो ए को छुपा लो, तीन और पांच की गुणा पंद्रह है भाई, रेशियो याद है किसी को ये ट्रिक। बी का निकालना है बी को छुपा लो, दो और पांच की गुणा दस। सी का निकालना है तो सी को छुपा लो, दो और तीन की गुणा छह। तो ये एबीसी की इन्वेस्टमेंट का अनुपात आ गया। तो पैसा भी प्रॉफिट भी इसी रेशियो में बांटना चाहिए, एबीसी के बीच लाभ भी इसी अनुपात पे बांटना चाहिए। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। बोला कुल लाभ साढ़े पंद्रह लाख रुपए है, एबीसी तीनों को मिलाकर कुल लाभ कितना हुआ, साढ़े पंद्रह लाख रुपए। आपसे पूछा साढ़े पंद्रह लाख में बी का हिस्सा क्या है, आपसे बी का हिस्सा पूछा है, तो बी का हिस्सा कितना बच्चों, दस यूनिट है। टोटल कितना है, टोटल है पंद्रह दस पच्चीस छह इकतीस, इकतीस आएगा। ठीक है भाई, आप बोलोगे हाँ सर दशमलव से जीरो, इकतीस पंजे एक सौ पचपन, पांच लाख रुपए बी का हिस्सा हो गया, पांच लाख रुपए, ये आंसर है सी ऑप्शन। बताइए कोई दुख तकलीफ समस्या परेशानी इस सवाल में नहीं, हर बालक इस सवाल को कर पा रहा है उड़ उड़ के ना। सवाल नंबर चार, सवाल नंबर चार और सवाल नंबर पांच इस चैप्टर के सबसे महत्वपूर्ण और सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले सवालों में से हैं। सवाल नंबर चार और सवाल नंबर पांच बनाएं।
जल्दी से करेगा। तीन साझेदार हैं एक्स वाई जेड, इन्होंने एक व्यवसाय शुरू किया, व्यवसाय में लाभ तीन चार छह के अनुपात में बांटा जाता है। सुनेगा, व्यवसाय में लाभ तीन चार छह के अनुपात में साझा किया जाता है। उन्होंने क्रम से बारह महीने, दस महीने, आठ महीने के लिए साझेदारी की। कितने महीने के पैसा लगाया उन्होंने? बारह महीने, दस महीने, एक्स ने बारह महीने के लिए, इसने दस महीने के लिए और जेड ने आठ महीने के लिए। उनके निवेश का अनुपात क्या है, उनकी पूंजी का अनुपात क्या है, बताओ बच्चों। मैंने क्या सिखाया? मैंने ये सिखाया कि अगर आपको पूंजी का अनुपात निकालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा मेरे दोस्तों, लाभ के अनुपात को समय के अनुपात से भाग देना पड़ेगा। यही मैंने आपको कंसेप्ट सिखाया, आप बोलोगे हाँ जी सर। अब जैसे यहां पर मेरे दोस्तों तीन बिजनेस पार्टनर हैं, एक्स वाई और जेड, तीन साझेदार हैं। उन्होंने एक व्यवसाय शुरू किया, व्यवसाय में लाभ किस अनुपात में हुआ? लाभ हुआ तीन चार छह के अनुपात में उनको लाभ हुआ। ये किसका रेशियो है मेरे दोस्तों? ये प्रॉफिट का रेशियो है, पी मतलब प्रॉफिट। ठीक, समय क्या है मेरे दोस्तों, कितने कितने समय के लिए पैसा लगाया? एक्स ने बारह महीने के लिए, इसने दस महीने के लिए, इसके ने आठ महीने के लिए, जेड ने आठ महीने के लिए, तो इसका भी अनुपात आ जाएगा ना। बारह महीना, दस महीना, आठ महीना सब दो से कट रहा है, दो छिक्का बारह, दो पंजे दस और दो चौक आठ, छह अनुपात पांच अनुपात चार। ये किसका अनुपात है? ये समय का अनुपात आ गया, समय का। आपसे यह पूछा गया कि उनके निवेश का अनुपात क्या है, निवेश का, तो क्या करना है, दोनों रेशियो को भाग देना है, इन दोनों को डिवाइड करना है। डिवाइड क्या करना है बच्चों? डिवाइड करना है, बस भाग ही तो देना है, आ जाएगा। वैसे मुझे इस सवाल में पूरा करने की जरूरत नहीं, मैं आपको पूरा करके बता दे रहा हूं। अगर ये मैं अगर आपकी तरह होता तो मैंने आपको दो रेशियो को भाग देने का तरीका सिखाया, जैसे ऐसे लिखे हुए हैं ना दो रेशियो, दो बटे तीन और पांच बटे सात ऐसे लिखे हुए, तो मैंने क्या सिखाया, ऐसे कैंची गुणा कर दो, सात दूनी चौदह और तीन पंजे पंद्रह सिखाया है। आप बोलोगे हाँ जी सर, तो मैं पूरा करूंगा ही नहीं, मैं केवल शुरू के दो अनुपात पे ध्यान दूंगा। देखो पांच तिया पंद्रह, छह चौक चौबीस, ये पंद्रह और चौबीस किससे कटता है? तीन से पांच आठ, तीन पंजे पंद्रह, तीन अट्ठे चौबीस, यानी कि शुरू के दो अनुपात पांच आठ बनने चाहिए। पांच आठ है, ये पांच आठ नहीं है, ये पांच आठ नहीं है, ये पांच आठ नहीं है, गलत हो गए, एक ही ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगर हम आपकी तरह होते तो इस सवाल को इस तरीके से करते, पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ती है आगे। ठीक है बच्चों, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। अदरवाइज आपको भाग देना है। पहले तो अगर मैं यहां पे तीन को छह से भाग दूंगा तो ये एक बटे दो हो जाएगा, एक बटे दो। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, तीन को तीन बटे छह, एक बटे दो।
ये चार बटे पांच हो गया और ये कितना हो गया मेरे दोस्तों, छह बटे चार, छह बटे चार हो गया जी तीन बटे दो। आप बोलोगे हाँ जी सर तीन बटे दो। मैंने क्या सिखाया कि जब भी ऐसा हो तो नीचे के एलसीएम से मल्टीप्लाई कर दो। नीचे क्या है, नीचे दो भी आ रहा है, पांच भी आ रहा है, दो भी आ रहा है, दो पांच दो का एलसीएम दस, इस पूरे अनुपात को दस से गुणा कर देंगे। दस से गुणा करेंगे, दो से दस पांच बार जाएगा, पांच से दस दो बार और दो की चार में गुणा आठ, आठ आएगा, है ना। दो से दस पांच बार, पांच की तीन में गुणा पंद्रह, पांच अनुपात आठ अनुपात पंद्रह सवाल का आंसर है। ये पूरा सॉल्व हो गया, लेकिन इसकी जरूरत नहीं है, ठीक है जी। आगे चलेंगे, एक और सवाल आपके सामने बनाएं जल्दी से। एक और सवाल, ए बी सी ने तीन चार आठ के अनुपात में पैसा निवेश किया है ना, ये किसका अनुपात है, पूंजी का। ए बी सी ने इस अनुपात में पूंजी निवेश की। व्यापार अवधि के अंत में उन्हें दो तीन पांच के अनुपात में लाभ प्राप्त हुए। किसका अनुपात है मेरे दोस्तों, लाभ का अनुपात है, लाभ इस अनुपात में हुआ। उनके निवेशित समय का अनुपात ज्ञात कीजिए। दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल का सवाल है, समय का अनुपात। समय का अनुपात अगर आपको निकालना है तो मैंने क्या सिखाया आपको, प्रॉफिट के रेशियो को, लाभ के अनुपात को पूंजी के अनुपात से भाग देना पड़ेगा। आप बोलोगे हाँ जी सर, प्रॉफिट किस अनुपात में हुआ है, प्रॉफिट हुआ है दो तीन पांच के रेशियो में, ये प्रॉफिट है मेरे दोस्तों, ठीक है, प्रॉफिट। इन्वेस्टमेंट किस अनुपात में की है एबीसी ने, एबीसी ने व्यापार में पूंजी किस अनुपात में लगाई है, तीन चार आठ के रेशियो में। इन दोनों को भाग देना पड़ेगा मेरे दोस्तों, बस और कुछ नहीं कर रहे, इन दोनों अनुपातों को भाग देना है। ये आ गया समय का अनुपात, ठीक है जी। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, ये भी ऑप्शन से हो जाएगा, अभी ऑप्शन से तो हो ही जाएगा मेरे दोस्त, लेकिन अगर आपको सॉल्व करना है, यहां बटे तीन आ रहा है, बटे चार आ रहा है, बटे आठ, तो तीन चार आठ सभी से कटने वाला नंबर क्या है, चौबीस। इनके एलसीएम से गुणा कर दो कि रेशियो की खास बात यह, किसी नंबर से गुणा कर दो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो बताओ कितना हो जाएगा, तीन अट्ठे चौबीस और दो अट्ठे सोलह, अनुपात चार से चौबीस छह बार, छह तीन अठारह, अनुपात आठ तीन चौबीस, तीन पंजे पंद्रह, सोलह अट्ठारह पंद्रह। इस सवाल का आंसर है ए ऑप्शन। मजा आया? आप बोलोगे सर ये तो बहुत बहुत आसान सवाल निकला। अगला सवाल, सवाल नंबर छह, अगला टाइप आएगा आपके सामने, नेक्स्ट टाइप, ठीक है भाई, ये समाप्त हो गया। अगला टाइप आपके सामने बनाएंगे जल्दी से, कौन करेगा?
UP Police Constable 2018 का सवाल बनाइएगा जी। ऋषिका और आकाश ने साझेदारी में कुछ पैसे निवेश किए। दो लोग हैं, ऋषिका और आकाश, उन्होंने कुछ पैसा इन्वेस्ट किया है, एक बिजनेस खोला व्यापार में साथ में। ऋषिका ने 1875 रुपए निवेश किए हैं और लाभ में 225 रुपए प्राप्त किए। आकाश ने 288 रुपए कमाए लाभ में से, तो आकाश ने कितनी राशि का निवेश किया ये आपसे पूछा गया है। अगला टाइप बहुत आसान है, ठीक है भाई, टाइप नंबर 2 क्लियर। सुनिएगा मेरे दोस्त, सवाल में समय का कोई जिक्र नहीं। मैंने अभी समझाया कि जो आदमी मेरे प्यारे भाई जितना पैसा इन्वेस्ट करेगा उसको लाभ भी उसी अनुपात में मिलेगा। यानी कि मेरे दोस्तों अगर दो आदमियों ने लाभ जिस अनुपात में कमाया है, लाभ जिस अनुपात में हुआ होगा, इन्वेस्टमेंट भी उसी रेशियो में की होगी। भाई यहां पे बोला है ऋषिका ने, ऋषिका ने 1875 रुपए निवेश किए हैं, ऋषिका ने लाभ में 225 रुपए प्राप्त किए। ऋषिका को कितना लाभ मिला? 225 रुपए का। आकाश ने लाभ में अपने हिस्से के रूप में 288 रुपए कमाए। आकाश को कितना लाभ मिला है? 288 रुपए का। तो इनके प्रॉफिट का अनुपात ये हो गया, जो उनके प्रॉफिट का अनुपात है वही उनके इन्वेस्टमेंट का भी अनुपात होगा। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, ठीक है। बताओ बच्चों किसी से कट रहा है क्या? अभी 9 से चला जाएगा ये 225, ये 9 से कट रहा भैया 25 बार, और ये 9 से चला जाएगा 9 तिया 27, 9 दूनी 18, 32 बार, यानी कि 25 अनुपात 32 के अनुपात में उन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया होगा। ऋषिका ने कितने इन्वेस्ट किए हैं? ऋषिका ने 1875 रुपए व्यापार में लगाए हैं। तो 25 की वैल्यू इस सवाल में ऋषिका ने कितना लगाया? 25 यूनिट। 25 की वैल्यू 1875 रुपए है। पूछा आकाश ने कितना लगाया? 32 की वैल्यू आपसे पूछी है, 32 की। ठीक है बच्चों, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आसानी से हो गया, कोई बहुत ज्यादा कैलकुलेशन भी नहीं है। 25 सत्ते एक सौ पिछहत्तर, बारह पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, तो 32 की 75 में गुणा करना है, 8 में करेंगे 600, फिर 4 में 2400 रुपए। 2400 रुपए इस सवाल का आंसर है। 32 गुणा 75 2400 रुपए। बताइए, ये भी देख सकते हैं कि आंसर 32 से कटने वाला होगा, एक ही ऑप्शन है, सी ऑप्शन।
हर एक बच्चे का आंसर आ गया, इस सवाल में कोई तकलीफ नहीं है, बहुत बढ़िया। ठीक है, ये टाइप नंबर दो है। ये कौन सा टाइप चल रहा है? टाइप टू चल रहा है, है ना। चार पांच प्रकार के सवाल इस पे बनते हैं और करेंगे इस पे, है ना। सबसे ज्यादा पूछे आने वाले सवालों में से प्रैक्टिस करेंगे भाई। सवाल नंबर है सात, करके बताएं। दो की बजाय तीन लोग कर दिए तो कैसे होगा? बने जल्दी से, सवाल तो सॉल्व करना पड़ेगा भाई। साढ़े पांच हजार बच्चे अगर ये पढ़ रहे हैं छह हजार के आसपास, तो ये सारे वीडियो को लाइक क्यों नहीं कर रहे हैं? है भाई, जल्दी से बनाएं। सर पच्चीस और बत्तीस कहां से आया? मुनेश मीना जी, हमने नौ से काट लिया, नौ से कट रहा है मुनेश। ये देखिए, तीन साझेदार पी क्यू आर ने एक बिजनेस में कुल इकतालीस हजार छह सौ का निवेश किया। तीन लोग हैं पी क्यू आर, उन्होंने एक बिजनेस में इकतालीस हजार छह सौ रुपए लगाए, ठीक है। तीन साल के एंड में, तीन वर्ष के एंड में पी को चौदह सौ तीस रुपए, क्यू को अठारह सौ सत्तर रुपए और आर को चौबीस सौ बीस रुपए मिले तीन वर्ष के अंत में। क्यू ने व्यवसाय में कितनी राशि का निवेश किया, क्यू ने बिजनेस में कितनी राशि का इन्वेस्टमेंट किया है, आपसे पूछा गया है। देखो, तीन लोग हैं पी क्यू आर, उन्होंने एक बिजनेस खोला। भाई समय सेम है, तीन तीन साल, समय का कोई चक्कर नहीं। यानी कि मेरे दोस्तों, जिस रेशियो में उन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया होगा उसी रेशियो में उनको प्रॉफिट भी होगा। ये मैं कई बार तीसरी बार मैं बता रहा हूं आपको कि जो पूंजी का अनुपात है, जिस अनुपात में पैसा लगाया होगा लाभ भी उसी अनुपात में होगा। या मैं उल्टा कहूं, जिस अनुपात में उनको लाभ हुआ है पैसा भी उन्होंने पी क्यू आर ने उसी अनुपात में लगाया होगा। भाई पी को कितना लाभ मिला है? पी को लाभ मिला है चौदह सौ तीस रुपए का, क्यू को लाभ मिला है अठारह सौ सत्तर रुपए का और आर को कितना लाभ मिला है चौबीस सौ बीस रुपए का। तो इन तीनों के लाभों का अनुपात क्या है? अनुपात। अब आप इतने कमजोर हो गणित में कि आपको इनको काटना भी नहीं आता, तो तुम्हारा भी कट चुका है पत्ता, ठीक है, जॉब की लिस्ट में से। काट बताओ किससे कट रहे हैं मेरे दोस्तों नंबर? ये जीरो तो कट ही गया, बाकी ग्यारह से नहीं कट रहा है अभी। जीरो तो कट ही गया, जीरो तो कट ही गया मेरे दोस्तों, ये सब ग्यारह से कट रहा है। तेरह बार आप बोलोगे हाँ सर, ग्यारह कम ग्यारह और ग्यारह सत्ते सतहत्तर, सत्रह बार, ग्यारह दूनी बाईस और दो ग्यारह दूनी बाईस, बाईस बार, ग्यारह गुणा तेरह एक सौ तैतालीस, इतना प्यारा नंबर है। तो यानी कि तीनों के लाभ का अनुपात आ गया, तो तीनों की पी क्यू आर के इन्वेस्टमेंट का रेशियो भी यही होगा। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही।
बोला तीनों ने बिजनेस में कुल इकतालीस हजार छह सौ का निवेश किया है, तीनों ने इकतालीस हजार छह सौ का। तीनों ने बिजनेस में कुल पैसा इन्वेस्ट कितना किया है? तेरह प्लस सत्रह तीस और तीस प्लस बाईस बावन। इन तीनों को जोड़ो, तीनों को जोड़ो कितना आएगा? बावन यूनिट। बावन की वैल्यू ही सवाल में कितनी दी है? इकतालीस हजार छह सौ रुपए दी है बावन की वैल्यू। बताओ कितने गुना है, ये कितनी बार कट रहा है? आठ बार जाएगा, बावन अट्ठे चार सौ और दो अट्ठे सोलह, आठ सौ बार आप बोलोगे हाँ सर आठ सौ गुना है। एक यूनिट का मतलब आठ सौ रुपए। पूछा क्यों ने कितना पैसा लगाया बिजनेस में? क्यों ने पैसा लगाया सत्रह यूनिट। सत्रह की वैल्यू भी मेरे दोस्तों आठ सौ गुना होगी। सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस यानी कि तेरह हजार छह सौ रुपए चुपचाप क्यों ने बिजनेस में लगाया है। यही सवाल का आंसर है जो कि सी ऑप्शन होगा। सत्रह का मल्टीपल बहुत बढ़िया बेटे, लेकिन सत्रह का मल्टीपल ये भी ऑप्शन है, ये भी ऑप्शन है, मैंने पहले ही देख लिया, इसलिए ऑप्शन से नहीं करना है, सॉल्व करना पड़ेगा। मुझे लगता है हर एक बालक को यह बात अच्छी तरीके से समझ में आई है। सवाल नंबर सात, एक और क्वेश्चन ऐसा ही है, यह सवाल यूपी पुलिस दरोगा के पेपर का है और इसका आंसर आप मुझे अभी कभी बता दो कमेंट में, बताइए। इस सवाल का आंसर अभी के अभी आप मुझे सॉल्व करके बताएंगे कमेंट में। ऐसा ही क्वेश्चन है दरोगा का, चूंकि सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला सवाल यही है, तो सवाल को जो है हम इज्जत के साथ करेंगे। अ, कह रहे हैं गणित के, क्या कह रहे हैं भाई ये? अ, गणित के जादूगर से अनुरोध है कि पीडीएफ के साथ उत्तर तालिका दी जाए सर प्लीज। बिल्कुल आज हम पीडीएफ के साथ आपको उत्तर तालिका देंगे, तालिका आपको जरूर मिलेगी, चिंता ना करें आप। कम से कम एक सवाल तो सही बता दो दुष्टो, हैं। पंद्रह बीस पच्चीस तीन चार पांच, हैं तीन चार पांच सात बारह, ये दुगना हो गया नौ का, ए और सी का पूछा ना, आठ का दुगना सोलह आएगा भाई। वेरी गुड, सब बिल्कुल सही बता रहे हैं, सोलह। ये सवाल का आंसर है एक साठ।
ठीक, सीख गए ये वाला टाइप? अगर आप ये वाला टाइप सीख गए हैं दोस्तों, देखो मैंने आपको क्या क्या बताया अभी तक, मैंने आपको कुछ ज्यादा नहीं पढ़ाया अभी तक दोस्तों। पहले तो मैंने आपको कंसेप्ट सिखाया, ये रहा कंसेप्ट। फिर हमने वो सवाल कराए जो पार्टनरशिप के हैं बट अनुपात से सॉल्व हो जाते हैं। फिर हमारा टाइप नंबर वन हुआ जिसमें आपसे एक लाभ का अनुपात पूछ, पूंजी का अनुपात पूछ सकता है, समय का। फिर हमारा दूसरा टाइप हुआ मेरे दोस्तों। अब हम आगे की तरफ चलेंगे, तीसरा टाइप, टाइप नंबर तीन। ठीक है भाई ना, बहुत ज्यादा परेशानी नहीं होगी इसमें, आसान सा है, एक ही प्रश्न करवाएंगे। सवाल नंबर नौ बनाइए। CHSL के एग्जाम का है, एबीसी ने 9000, 18000, 21000 का निवेश करके बिजनेस शुरू किया। इस बार इन्वेस्टमेंट दी है, उनके द्वारा लाभ में बी का हिस्सा, बी का हिस्सा लाभ में 759 है, तो उनके द्वारा कुल लाभ कितना है, कुल लाभ आपसे पूछा गया है। तीन लोग हैं बच्चों, ए बी और सी नाम के तीन लोग हैं। इन तीन लोगों ने, ध्यान सुनेगा, पहली बात, ए ने 9000 रुपए, बी ने 18000 रुपए, सी ने 21000 रुपए का निवेश किया। समय का कोई जिक्र नहीं है। अभी अभी मैं पढ़ा के निपटाऊं, क्या पढ़ा के निपटाऊं कि जो आदमी जितना पैसा बिजनेस में लगाएगा, व्यापार में, उसको उतना लाभ मिलेगा। अगर लाभ का हिस्सा बी, बी में लाभ, जो बी का लाभ है वो सात सौ उनसठ रुपए, तो कुल लाभ पूछा है। आप बताओ एबीसी ने पैसा किस अनुपात में लगाया है? ये नौ अट्ठारह इक्कीस का रेशियो नहीं ले सकते, सब तीन हजार से कट रहा है, ये सब तीन हजार से कट रहा है। तीन तिया नौ, तीन छिंग अठारह, तीन सत्ते इक्कीस, यानी कि एबीसी ने तीन छह सात के अनुपात में पैसा निवेश किया है, तो उनको लाभ भी इसी अनुपात में होगा। बोला बी का जो हिस्सा है सात सौ उनसठ रुपए, बी का हिस्सा है छह यूनिट, इसकी वैल्यू जो है मेरे दोस्तों सात सौ उनसठ रुपए है। कितने गुना है भैया? ये ना तीन तीन नौ, तीन छह अठारह, छह की जो वैल्यू है सात सौ उनसठ यूनिट है। आपसे पूछा है यहां पे आपकी तीन छह नौ सात सोलह की वैल्यू पूछी है। ऐसे लिख लेते हैं कि छह की जो वैल्यू है मेरे दोस्तों सात सौ उनसठ रुपए, सेवन फिफ्टी नाइन रुपीज। तो एक यूनिट की वैल्यू क्या आएगी मेरे दोस्तों, बटे छह। आपसे पूछा कुल लाभ, कुल लाभ है तीन छह नौ सात सोलह, सोलह यूनिट की वैल्यू आपसे पूछी है, है ना, सोलह, तो इसकी वैल्यू भी सोलह गुना आपको करनी पड़ेगी। आप बोलोगे हाँ सर दो अट्ठे सोलह और दो तिया छह, तीन से जाएगा मेरे दोस्तों दो सौ तिरपन बार, और दो सौ तिरपन की जब आठ में गुणा करेंगे दो हजार और चौबीस, दो हजार चौबीस रुपए सवाल का आंसर है ए। सब बच्चे कर पाए।
मुझे लगता है आपको ये बात अच्छी तरीके से समझ में आई है, बिल्कुल आसान सा सवाल था। आगे चलेंगे हम, यहां पे टाइप नंबर चार आ चुका है आपके सामने, जिसमें समय आपसे पूछा जाएगा। ठीक है, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। आगे चलेंगे, सवाल नंबर दस, कांस्टेबल के पेपर का पूछा हुआ प्रीवियस ईयर सवाल आपके सामने हाजिर है। लाइक कर देंगे, वीडियो को बनाएं। बच्चा कह रहा सर मैं आठवीं क्लास में हूं, मैं ये क्लास ले सकता हूं? बेटे आठवीं क्लास में हो तो कुछ और करो, ये क्यों कर रहे हो? इतने जीवन का स्ट्रेस मत लो। तुमको देख के तो ये लगने लगा कि बालक पैदा हुआ और पांच सेकंड बीते मां बाप टेंशन में आ जाएंगे, नौकरी कब लगेगी इसकी। <laughs> ऐसा ना हो कुछ सालों बाद ये हो कि बालक पैदा हुआ, वो मां बाप बोले बालक तो है, पैदा तो है, पर अभी बेरोजगार है, <laughs> पता नहीं कब नौकरी लेगा। आठवीं क्लास, अरे आठवीं क्लास में तो अभी नजारे देखो, ट्यूशन में नजारे होते हैं, कहां पार्टनर के चक्कर में पड़ रहे हो। सवाल नंबर दस बनाए जल्दी से। <laughs> सुहास और नितिन ने आठ तीन के अनुपात में बिजनेस में कुछ राशि का निवेश किया। ठीक, सुहास ने कुछ महीने के बाद अपना पैसा वापस ले लिया। सुहास बोला बखटी आदमी है भाई तू, मैं अपना पैसा निकाल लूं। बारह महीने के एंड में लाभ को सुहास और नितिन द्वारा पांच चार के अनुपात में बांटा गया बारह महीने के अंत में, यानी कि जो कुल बिजनेस है वो बारह महीने चलाया गया है, बारह महीने। नितिन ने अकेले कितने महीने के लिए निवेश किया? देखिए बच्चों बहुत अच्छा सवाल है। दो लोग हैं सुहास और नितिन, उन्होंने एक बिजनेस शुरू किया। आपसे सवाल में समय के बारे में पूछा है, समय के बारे में टाइम ही तो पूछा है। समय निकालना है तो आपको लाभ के अनुपात को इन्वेस्टमेंट के अनुपात से भाग देना पड़ेगा। कंसेप्ट क्लियर? आप बोलोगे हाँ जी सर। सुहास और नितिन में पैसा इन्वेस्ट किया है आठ तीन के अनुपात में। सुहास और नितिन ने जो पैसा इन्वेस्टमेंट किया है वो आठ तीन के अनुपात में किया है। कुछ महीने के बाद, ध्यान से सुनिएगा, कुछ सुहास ने कुछ महीने के बाद अपना पैसा निकाल लिया। सुहास ने पैसा निकाल लिया, नितिन ने नहीं निकाला। नितिन भाई शुरू से लेके आखिर तक बिजनेस कर रहा है, नितिन बारह के बारह महीने। ठीक है भाई, आप बोलो कि हाँ जी सर।
और 12 महीने के एंड में जो उनको लाभ हुआ है, 12 महीने के एंड में जो उनको प्रॉफिट हुआ है, वो पैसा बांटा गया है पांच चार के अनुपात में। तो आप मुझे बताओ, इन्होंने जो पैसा इन्वेस्ट किया है उसके समय का, टाइम का अनुपात क्या होगा? समय का अनुपात निकालना है तो इन दोनों को भाग देना होगा, और दो रेशियो को भाग देने का बेस्ट तरीका क्या है? ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते, मैंने आपको बताया है। क्रॉस मल्टीप्लाई, पांच तिया पंद्रह, आठ चौक बत्तीस, पंद्रह रेशियो बत्तीस आ गया। ठीक है जी, पंद्रह रेशियो बत्तीस। किसी बालक को कोई समस्या? ये क्या आ गया? समय का अनुपात आ गया। सुहास और नितिन ने जिस समय के लिए पैसा निवेश किया वो समय का रेशियो पंद्रह अनुपात बत्तीस है। ठीक, चलिए अब आगे सुनेगा बच्चे। सुहास ने कुछ महीनों के बाद पैसा निकाल लिया, नितिन ने तो नहीं निकाला। भाई नितिन तो शुरू से लेकर आखिर तक पूरे बारह महीने पैसा इन्वेस्ट किया है, तो नितिन ने पैसा इन्वेस्ट किया बारह महीने के लिए। बत्तीस, नितिन ने पैसा इन्वेस्ट किया बारह महीने, बत्तीस की वैल्यू जो है वो बारह महीने है। और आपसे यहां पे क्या पूछा है, सुहास ने कितने महीने के लिए इन्वेस्ट किया, पंद्रह की वैल्यू पूछी है। बत्तीस यूनिट के लिए बारह महीने हैं तो एक की वैल्यू क्या आएगी, बारह बटे बत्तीस। पंद्रह महीने की वैल्यू मल्टीप्लाई बाई पंद्रह महीने है भी, चार तिया बारह, चार अट्ठे बत्तीस, ये आएगा पैंतालीस बटे आठ। पैंतालीस को जब मैं आठ से भाग दूंगा तो आठ पंजे चालीस जाएगा, बचेगा पांच। पांच सही पांच बटे आठ महीने के लिए मेरे दोस्तों सुहास ने बिजनेस में पैसा लगाया है, पांच सही पांच बटे आठ महीने के लिए। ये आंसर है। बत्तीस की वैल्यू बारह महीने है तो पंद्रह की वैल्यू आपसे पूछी है। बस इतनी सी कैलकुलेशन थी और मुझे लगता है आप इतनी कैलकुलेशन करने में सक्षम हैं। हाँ कि ना? हाँ। अगला प्रश्न, सवाल नंबर है ग्यारह आपके सामने, आप ही के कांस्टेबल के पेपर का पूछा हुआ एक और धमाकेदार सवाल सेम पैटर्न पे बनाएं। <laughs> अनुराग यादव जी कह रहे हैं, तूफानों से आंख मिलाओ, सैलाबों पर वार करो, मल्लाहों का चक्कर छोड़ो, तैर के दरिया पार करो। बच्चा कह रहा है कि तैर के दरिया पार करना है। बेटे तैर के दरिया पार करने खर्चा ही दो रुपया है, तो दो रुपया के चक्कर में क्यों अपने कपड़े गीले करने, और दरिया में पानी हुआ ज्यादा तो बह जाओगे <laughs> और बह गए तो प्राण पखेरु हो जाएंगे। दो रुपया के चक्कर में प्राण पखेरु करना बेवकूफी है, साहस का काम नहीं है। तो ऐसी शेरो शायरी फर्जी ना फेंकें, ठीक है।
I will not पार दरिया तैर के, I will give 2 रुपया to Malla and take his boat and पार दरिया विदाउट एनी प्रॉब्लम। <laughs> चलिए अगला सवाल करेंगे, सवाल नंबर है 11। <laughs> ये दरिया परिया छोड़ो, आप गणित का समुंदर पार करो मेरे साथ मिलके, गणित का समुंदर पार करेंगे, ठीक है, कोई सवाल नहीं छोड़ेंगे हम। चलिए ज-, जल्दी से करो, अब देखो बहुत धीरे करा रहे हैं आज। तोरसा, कैसे कैसे घटिया नाम है, तोरसा। तोरसा ने 2250 के साथ एक कारोबार शुरू किया। कुछ महीने के बाद त्रिसा 2880 रुपया का निवेश कर दिया। 12 महीने के एंड में तोरसा के निवेश के समय से लाभ को तोरसा और त्रिसा द्वारा 25-24 के अनुपात में बांटा गया। त्रिसा ने कितने महीने के लिए निवेश किया? सवाल में आखिरी चीज पे हिट किया करो, पूछा क्या है, त्रिसा ने कितने महीने के लिए निवेश किया, ये आपसे पूछा है। अगर त्रिसा ने कितने महीने के लिए निवेश किया ये आपसे पूछा है, समय आपसे पूछा है, तो प्रॉफिट के रेशियो को इन्वेस्टमेंट के रेशियो से भाग देना है, दैट्स इट। दो लोग हैं, तोरसा, ए, तोरसा और त्रिसा, तोरसा और त्रिसा, ठीक है जी। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। अच्छा एक बात बताओ, प्रॉफिट किस अनुपात में बांटा गया, लाभ को किस अनुपात में बांटा गया? लाभ बांटा गया 25-24 के अनुपात में, 25 अनुपात 24 के अनुपात में। अच्छा मेरे दोस्तों, इन्वेस्टमेंट किस अनुपात में की है? तोरसा ने 2250 रुपए लगाए, तिरसा ने 2880 रुपए लगाए, तो इसका अनुपात ले लेंगे। 0 से 0 किससे कट जाएगा? 9 से, 9 से कट जाएगा 225 25 बार, और 9 से कट जाएगा 9 ते 27, 9 दूनी 18, 32 बार। तो आ गया मेरे दोस्तों 25 अनुपात 32, ये आ गया। बोलो कोई दुख तकलीफ परेशानी? इन दोनों को मैं जैसे ही भाग दूँगा मेरे समय का अनुपात आ जाएगा, समय का। इतनी बात क्लियर? अब जैसे मैं भाग दूँगा तो देखो ये 25 से 25 कट जाएगा, भाग देने पर कट जाएगा 25 से 25, भाग देना है। 32 की यहां गुणा होगी, अभी इसकी यहां गुणा होगी, तो आएगा बत्तीस अनुपात चौबीस। बत्तीस अनुपात चौबीस किससे कटता है ये? 8 से। 8 चौक बत्तीस, आठ तिया चौबीस से चार अनुपात तीन आ गया। यानी कि तोरी ने और त्र-, तिरसा ने जो समय है वो 4-3 है, 4-3 के समय में पैसा इन्वेस्ट किया है। बोला 12 महीने के अंत में तोरसा के निवेश का समय, ये जो 12 महीने हैं तोरसा, तोरसा ने पैसा इन्वेस्ट किया 12 महीने के लिए, तो बेटे 4 की वैल्यू कितनी है? तोरसा ने इन्वेस्ट किया 12 महीने के लिए, 4 की वैल्यू 12 महीना है, 3 गुना। तो तिरसा ने कितने समय के लिए इन्वेस्ट किया? 3 की वैल्यू भी 3 गुना होगी, 9 महीने। 3 की वैल्यू भी 3 गुना 9 महीने, और ये आंसर है सी ऑप्शन।
चार की वैल्यू बारह है, तीन की वैल्यू नौ है, नौ महीने आंसर है। सब बच्चों ने सवाल कर दिया, बहुत बढ़िया। आगे चलेंगे मेरे दोस्तों, अगला सवाल नंबर बारह, एक और क्वेश्चन फटाफट फटाफट करके बताएंगे। <laughs> सवाल नंबर बारह, एक और क्वेश्चन जल्दी से करेंगे मेरे दोस्तों। अभी टाइप सेम है, ए और बी एक बिजनेस में भागीदार हैं, दो लोग हैं ए और बी, ए और बी एक बिजनेस में भागीदार हैं। इंपॉर्टेंट वर्ड्स पढ़ा करो। ए ने आठ महीने के लिए पूंजी का तीन बटे आठ भाग लगाया, बी ने लाभ का दो बटे पांच प्राप्त किया। बी का धन व्यवसाय में कितने महीनों के लिए लगाया गया था? फिर से सवाल में आपसे टाइम समय पूछा है। अगर समय आपसे पूछा है, कंसेप्ट क्लियर है कि लाभ के अनुपात को पूंजी के इन्वेस्टमेंट के अनुपात से भाग देना पड़ेगा। दो व्यापारी हैं ए और बी, आप बोलोगे हां जी सर, ठीक है, कोई दिक्कत तकलीफ इसमें? अब सुनेगा मेरे दोस्तों, ये लाइन देखो, बी ने लाभ का दो बटे पांच प्राप्त किया, बी ने लाभ का दो बटे पांच प्राप्त किया। क्या मतलब है इस बात का? यानी कि अगर टोटल लाभ पांच रुपए हो रहा है, बटे मतलब होता है टोटल, अगर टोटल लाभ पांच रुपए हो रहा है तो बी को दो रुपए का लाभ मिला है, दो रुपए का। अगर टोटल लाभ पांच रुपए हो रहा है तो बी को दो रुपए का लाभ है, तो ए को लाभ कितने रुपए का है फिर? तीन रुपए का, ए को तीन रुपए का लाभ है। आप बोलोगे हां जी सर बिल्कुल सही, कोई तकलीफ नहीं। आगे देखिए, ध्यान सुनेगा, आगे ये बोला गया है ए ने आठ महीनों के लिए पूंजी का तीन बटे आठ भाग लगाया। ए ने आठ महीने के लिए पूंजी का, ए ने कितना भाग लगाया? ए ने इन्वेस्टमेंट का तीन बटे आठ भाग लगाया है। यानी कि अगर टोटल इन्वेस्टमेंट आठ रुपए की हुई है, टोटल इन्वेस्टमेंट आठ रुपए की हुई है, तो ए ने तीन रुपए लगाया है। अगर टोटल इन्वेस्टमेंट आठ रुपए की हुई है तो ए ने तीन रुपए लगाया है, तो भाई बी ने कितना लगाया होगा मेरे दोस्तों? फिर बी ने लगाया होगा पांच रुपए। बी ने कितना पैसा बिजनेस में लगाया होगा मेरे प्यार भी? पांच रुपए। आप बोलोगे हां जी सर बिल्कुल सही, कोई तकलीफ नहीं है। सवाल की लैंग्वेज बहुत अच्छी है, बहुत प्यारी लैंग्वेज है सवाल की। अगर टोटल आठ रुपए इन्वेस्ट किया गया तो ए ने तीन रुपए लगाया, बी ने पांच रुपए। अब समय का रेशियो क्या होगा? समय का रेशियो अगर आपको निकालना है मेरे प्यारे भाई तो इनको सीधा सीधा भाग दे दो। भाग देंगे तो तीन से तीन कट जाएगा, ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे पांच और ये दो, पांच रेशियो दो, पांच रेशियो दो आ गया मेरे दोस्तों। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। हम्म इसमें टाइपिंग में मिस्टेक है, यहां पर मेरे दोस्तों आठ की जगह बीस कर लीजिए, आठ की जगह बीस कर लीजिए मेरे दोस्तों, आठ की जगह यहां पर बीस महीने कर लेंगे, बीस महीने, ठीक है। और ऑप्शन भी इसके चेंज कर लेंगे, छह सात आठ दस। अब बताइए, बताओ जल्दी से, ए ने बीस महीने के लिए पूंजी का तीन बटे आठ भाग लगाया। ए ने बीस महीने के लिए पैसा इन्वेस्ट किया है, कितने महीने के लिए? बीस महीने के लिए। तो पांच की वैल्यू कितनी दी है सवाल में? बीस महीने दिए, चार गुना। तो बी ने कितने महीने के पैसा इन्वेस्ट किया? दो की वैल्यू भी चार गुना होगी, आठ महीने। तो आठ महीने सवाल का आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी सही है, ठीक है। सब बच्चों का आंसर आ गया, वेरी गुड वेरी गुड, जबरदस्त। अगला सवाल फिर से एक और क्वेश्चन UP Police Constable का। अब मेरे प्यारे भाई 2018 के पेपर का पूछा हुआ सवाल है, सेम टाइप है, लेकिन इस सवाल में एक लाइन ऐड करने से पूरा मतलब बदल गया। करके बताइए, केवल एक लाइन ऐड करने से, जल्दी से करेंगे। मिताली और झूलन ने 336 रुपए और 231 रुपए कारोबार में निवेश किए, परंतु मिताली ने कुछ महीनों बाद पैसे वापस निकाल लिए। बहुत बढ़िया लाइन, मिताली ने कुछ महीनों के बाद पैसे वापस निकाल लिए, यानी कि दो लोग हैं, मिताली मिताली और झूलन, उन्होंने एक बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट किया, कुछ महीने के बाद मिताली ने पैसे वापस ले लिए। 12 महीने के एंड में मिताली और झूलन द्वारा लाभ दो तीन के अनुपात में बांटा गया। 12 महीने के एंड में मिताली और झूलन के बीच जो लाभ है वो दो अनुपात तीन के अनुपात में बांटा गया। मिताली ने कितने महीनों के बाद अपना पैसा निकाल लिया होगा? ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है कि मिताली ने कितने महीनों के बाद अपना पैसा निकाला होगा। ये नहीं पूछा इस सवाल में, ये नहीं पूछा कि मिताली ने पैसा कितने महीने के लिए इन्वेस्ट किया, पूछा मिताली ने कितने महीने काम करने के बाद अपना पैसा निकाल लिया। सर दो लोगों ने काम करना शुरू किया, झूलन तो पूरे टाइम है, मिताली ने कुछ ही महीने काम किया है, कुछ ही महीने, उसके बाद मिताली गायब है, ठीक है, झूलन पूरे टाइम है। तो ये पूछा है मिताली ने कितने महीने के बाद पैसा जो है वो निकाल लिया।
साढ़े पांच बता रहे हैं बालक, कुछ साढ़े चार बता रहे हैं। सोचो, मिताली और झूलन को लाभ मिला दो अनुपात तीन का अनुपात में। आप बताओ इन्होंने जो पूंजी लगाई है बिजनेस पे, पूंजी का अनुपात क्या है, ये जल्दी से बताएं पूंजी का अनुपात क्या है। मिताली ने तीन सौ छत्तीस रुपए और झूलन जी ने दो सौ इकतीस रुपए। इसका रेशियो क्या है तीन सौ छत्तीस और दो सौ इकतीस का? दो सौ इकतीस होता है सात ग्यारह तेरह, अभी सात से तो जाएगा ये, सात चौक अट्ठाईस, सात अट्ठे छप्पन और ये सात तिया इक्कीस, अभी दो और ये सात तिया इक्कीस, फिर तीन से भी चला जाएगा सोलह रेशियो ग्यारह, ये तीन से भी कट गया मेरे दोस्तों, सोलह अनुपात ग्यारह। आप बोलोगे हाँ जी बिल्कुल सही, सोलह अनुपात ग्यारह आ गया पूंजी का अनुपात। कोई दुख तकलीफ परेशानी इसमें नहीं। अब इस बात का जवाब दीजिएगा कि अगर मैं इन दोनों को भाग दूंगा तो मिताली और झूनल ने जो पैसा इन्वेस्ट किया उसके समय का अनुपात आ जाएगा। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई होगी, जब ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा मेरे दोस्तों, बाईस रेशियो अड़तालीस। ये किससे चला जाएगा, ये तो दो से चला जाएगा, यानी कि ग्यारह अनुपात चौबीस। आप बोलोगे हाँ जी सर ग्यारह अनुपात चौबीस। क्या इसमें कोई तकलीफ है? आप बोलोगे नहीं सर कोई तकलीफ नहीं है, ग्यारह अनुपात चौबीस आ गया। यहां तक किसी को कोई समस्या नहीं। अब सवाल में बोला है मिताली ने कुछ महीने के बाद पैसा निकाल लिया, झूलन ने तो नहीं निकाला। झूलन ने पैसा पूरे बारह महीने के लिए इन्वेस्ट किया है, तो झूलन ने पैसा इन्वेस्ट किया बारह महीने के लिए, तो चौबीस यूनिट की वैल्यू कितनी है, बारह महीने आधा। तो फिर मिताली ने पैसा कितने महीने के लिए इन्वेस्ट किया होगा, ग्यारह, ग्यारह की वैल्यू आधा, साढ़े पांच महीने। तो मेरे दोस्तों मिताली ने भी पैसा साढ़े पांच महीने के लिए बिजनेस में इन्वेस्ट किया है। अब सवाल जो है कि मिताली ने कितने महीने के बाद पैसा निकाला। मिताली ने पैसा साढ़े पांच महीने के लिए इन्वेस्ट किया है, साढ़े पांच महीने बाद निकाला होगा, साढ़े पांच महीने ही आंसर आएगा। पूछी वही चीज है, बस लिखने का तरीका अलग है। हर एक बच्चे का आंसर आ रहा है, वेरी गुड वेरी गुड, हर एक बच्चे का आंसर आया मेरे दोस्तों। सवाल है आपके सामने, अब अगला टाइप आएगा सवाल नंबर, हाँ, नहीं अगला टाइप नहीं है, सवाल नंबर चौदह करेंगे जल्दी से। अगला टाइप आ गया अभी, नेक्स्ट।
नेक्स्ट टाइप, टाइप नंबर पांच करके बताएंगे जल्दी से। समय वाले सवाल खत्म। अब आपके सामने जो सवाल है मेरे दोस्त वो इन्वेस्टमेंट वाले हैं। सोहेल ने बाईस सौ पचास से कारोबार शुरू किया, तरसला तीन महीने के बाद कुछ राशि निवेश की, बारह महीने के एंड में सोहेल और तरसला ने लाभ में पच्चीस चौबीस के अनुपात में बांटा। तरसला ने कितना निवेश किया था? ये नाम बड़े खराब लिखे यार इन लोगों ने। कांस्टेबल का सवाल है दो हज़ार अट्ठारह का। सवाल में यह देखा करो कि पूछा क्या है। सवाल में पूछा है त्रसला ने कितना पैसा निवेश किया, यानी कि आपसे पूंजी पूछी है। क्या पूछा आपसे? पूंजी। और मैं कई बार बता चुका हूं कि अगर पूंजी आपको निकालनी है तो आपको लाभ के अनुपात को समय के अनुपात से भाग देना पड़ेगा। लाभ को समय के अनुपात से भाग दे दीजिए, आ जाएगा आंसर। बोलो आएगा कि नहीं? अच्छा, दो लोग हैं यहां पे, सोहेल, सोहेल और त्रसला, ये दो लोग हैं। सोहेल ने बिजनेस शुरू किया बाईस सौ पचास रुपए से, ठीक है। तीन महीने के बाद त्रसला ने कुछ पैसा निवेश किया। बारह महीने के एंड में देखो सोहेल ने स्टार्टिंग से पैसा निवेश किया, सोहेल ने स्टार्टिंग से। त्रसला तीन महीने के बाद आई, यानी कि त्रसला ने जो पैसा निवेश किया है वो केवल आखिर के नौ महीने के लिए किया है। भाई टोटल समय बारह महीने, त्रसला तीन महीने के बाद व्यापार में शामिल हुई है, यानी कि त्रसला ने बारह में से तीन घटाएंगे, केवल नौ महीने के लिए बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट किया है। आप बोलोगे जी बिल्कुल सही। अच्छा, लाभ किस अनुपात में बांटा गया इन दोनों के बीच? लाभ बांटा गया पच्चीस अनुपात चौबीस के रेशियो में, ठीक। समय कितना है? तो आप ये भी कह सकते हो मेरे प्यारे भाई कि सोहेल ने तो स्टार्टिंग से एंड तक पैसा लगाया, सोहेल ने तो पैसा निकाला नहीं, सोहेल ने पैसा लगाया बारह महीने के लिए, जबकि त्रसला तीन महीने के बाद पैसा निवेश की है। बारह में से तीन घटाओ तो त्रसला ने पैसा कुल जो बिजनेस में लगाया है वो नौ महीने के लिए लगाया है। तो समय का अनुपात क्या हो गया बेटे? तीन से चला गया ये, तीन चौक बारह, तीन तीन नौ, तीन चौक बारह, तीन तीन नौ। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। आपसे क्या पूछा है? आपसे जो इस सवाल में पूछा है वो इन्वेस्टमेंट का रेशियो आपको निकालना है, इन दोनों के इन्वेस्टमेंट का अनुपात। तो दोनों को भाग दे दो। जब आप दोनों को भाग दोगे तो तीन से चौबीस आठ बार कट जाता है, आठ बार कट जाएगा। कैंची की गुणा करते हैं, शॉर्टकट है, ये यहां गुणा होगी और चार अट्ठे बत्तीस, यानी कि पच्चीस अनुपात बत्तीस। ये पच्चीस अनुपात बत्तीस आ गया। तो पच्चीस अनुपात बत्तीस के अनुपात में इन लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया है, पच्चीस और अनुपात बत्तीस के अनुपात में, ठीक। आप बोलोगे हाँ जी सर। सोहेल ने कितना पैसा लगाया है? सोहेल ने, सोहेल पहला आदमी, त्रिसला दूसरा। सोहेल ने पैसा इन्वेस्ट, ये इन्वेस्टमेंट का अनुपात आ गया। सोहेल ने इन्वेस्ट किया है बाईस सौ पचास रुपए, कितने गुना है? पच्चीस निम्मा दो सौ पच्चीस, नब्बे गुना।
तो तृष्णा ने कितना पैसा इन्वेस्ट किया, ये भी नब्बे गुना होगा। बत्तीस का नब्बे गुना कितना होता है, अट्ठाईस सौ अस्सी। सत्ताईस सौ रुपए और एक सौ अस्सी रुपए, अट्ठाईस सौ अस्सी रुपए मेरे दोस्तों इन्वेस्ट किया है, सी ऑप्शन। सभी को समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर आसान सवाल बनता है ये, ठीक है ना। दो क्वेश्चन मैं आपको ऐसे और करवाऊंगा, बनाएंगे। सवाल नंबर पंद्रह जल्दी से करेंगे, कोई दिक्कत तकलीफ नहीं होनी चाहिए ऐसे सवालों में। ए ने चौवन हजार रुपए के साथ बिजनेस शुरू किया, सवाल में दिया ए ने चौवन हजार रुपए से बिजनेस शुरू किया और क्रम से चार महीने छह महीने बाद, चार महीने और छह महीने के बाद बी और सी को उसमें शामिल किया गया। चार महीने छह महीने के बाद साल के अंत में, साल होता है बारह महीने, बारह महीने के अंत में लाभ को एक चार अनुपात के बीच में तीनों में बांटा गया। पूछा है बी और सी द्वारा निवेश की गई पूंजी का योग कितना है। सवाल में आपसे पूछा है पूंजी, अगर पूंजी का रेशियो निकालना है इन्वेस्टमेंट का, तो मैं आपको कई बार बता चुका हूं लाभ के अनुपात को समय के अनुपात से भाग देना पड़ेगा। तीन लोग हैं एबीसी, बिजनेस किसने शुरू किया? बिजनेस शुरू किया है मेरे दोस्तों यहां से ए ने। ए ने पैसा बिजनेस में पैसा लगाया है चौवन हजार रुपए, चौवन हजार रुपए ए ने लगाया है, ए ने शुरू किया। ठीक, साल के अंत में तीनों लोगों के बीच लाभ बांटा गया एक चार पांच के अनुपात में, प्रॉफिट बांटा गया है तीनों के बीच एक चार पांच के अनुपात में। तीनों ने पैसा कितने समय के लिए लगाया है सुनिए, ए ने बिजनेस शुरू किया, ए शुरू से लेकर आखिर तक है, ए ने बिजनेस में पैसा लगाया है बारह के बारह महीने के लिए। चार महीने के बाद बी आया है, छह महीने के बाद सी आया है। भाई बिजनेस शुरू हो गया, चार महीने तक बी का कोई नामो निशान नहीं है, चार महीने तक, चार महीने के बाद बी आया है, तो बी ने बाद के आठ महीने के लिए पैसा लगाया है, बी ने आठ महीने के लिए पैसा लगाया, बोलो हां, आप बोलोगे हां जी सर आठ महीने के लिए, कोई दुख तकलीफ नहीं है। सी छह महीने के बाद आया, बोला छह महीने के बाद, चार महीने के बाद बी आया, छह महीने के बाद सी आया, यानी कि शुरू के छह महीने सी का कोई जिक्र नहीं है, सी ने आखिर के छह महीने के लिए पैसा लगाया है, तो सी ने पैसा कितने महीने के लिए लगाया है, छह महीने के लिए। समय का अनुपात आ गया, समय का अनुपात आ गया। आप बोलोगे हाँ जी सर, और जैसे ही दोनों को भाग आप दोगे क्या आ जाएगा वो दोस्त, तो आप कहोगे सर जैसे ही हम दोनों को भाग देंगे ये इन्वेस्टमेंट का अनुपात आ जाएगा, तीनों की इन्वेस्टमेंट का। ठीक है, आप बोलोगे जी इसमें कोई भी तकलीफ नहीं है। आप मुझे बताओ भाग देने का सबसे आसान तरीका क्या होगा, जल्दी से।
अभी हालांकि जो बारह आठ छह है ये ऑलरेडी दो से कट रहा है, दो छिक्का बारह, दो चौका आठ, दो तिया छह, काट लेते हैं, दो छिक्का बारह, दो चौका आठ, दो तिया छह, और इस पूरे रेशियो को भैया छह चार तीन का एलसीएम क्या होता है चौबीस, छह चार तीन का बारह, पूरे रेशियो को बारह से गुणा कर देंगे तो ये देखो छह से बारह दो बार चला जाएगा, ठीक है, चार से चार मेरे दोस्तों आपका कट ही जाएगा। अच्छा ये बारह भी नहीं है, चार बटे चार तो एक ही हो जाएगा, ये चार बटे चार तो एक ही हो जाएगा मेरे दोस्तों, और आसान हो गया। छह और तीन का एलसीएम केवल छह से आप गुणा कर दो, छह से गुणा करेंगे एक रेशियो छह, और रेशियो मेरे दोस्तों कितना आ जाएगा आपका तीन दूनी छह दस, एक अनुपात छह अनुपात दस आ गया। बोलो एक अनुपात छह अनुपात दस आ गया। ये तीनों के इन्वेस्टमेंट का अनुपात आ गया। ए ने कितना पैसा लगाया है चौवन हजार रुपए, ए ने एक यूनिट की वैल्यू चौवन हजार रुपए लगाया। पूछा है बी और सी के निवेश का योग, बी और सी के निवेश का योग क्या है, बी ने छह लगाया है, सी ने दस, बी और सी के निवेश का योग है सोलह यूनिट। सोलह यूनिट की वैल्यू आपसे पूछी है, एक यूनिट की वैल्यू चौवन हजार रुपए है, सोलह की वैल्यू आपसे पूछी है, मल्टीप्लाई बाई सोलह कर देंगे, सोलह पंजे अस्सी, सोलह चौका चौसठ, आठ लाख चौसठ हजार रुपए आ गया आंसर। बताइए इससे आसान सवाल कोई बन सकता है क्या? बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। एक सवाल हम ऐसा और लेंगे, बनाएंगे जल्दी से, सोलहवां क्वेश्चन बनाएं। एबीसी ने दो तीन पांच के अनुपात में पूंजी निवेश की। फिर से तीन लोग हैं एबीसी, उन्होंने दो तीन पांच के अनुपात में पूंजी निवेश की। किसका रेशियो है? इन्वेस्टमेंट का। इन्वेस्टमेंट दो तीन पांच के अनुपात में की। उन्होंने जितने महीनों के लिए निवेश किया उसका अनुपात चार रेशियो दो रेशियो तीन है। उन्होंने जितने महीनों के लिए, जितने समय के लिए पैसा इन्वेस्ट किया है एबीसी ने, उस समय का, महीनों का अनुपात चार दो तीन है। यदि ए और बी के लाभ, ए और बी के लाभ के हिस्सों के बीच अंतर एक लाख छियासी हजार है, ए और बी के प्रॉफिट का डिफरेंस एक लाख छियासी हजार है, तो पूछा है सी के लाभ का हिस्सा ज्ञात करें। सवाल में आपको पूंजी दिया है, सवाल में आपको समय दिया है। मैंने क्या सिखाया कि अगर आपको लाभ निकालना है, क्या निकालना है इस सवाल में, पहले पढ़ लिया करो, निकालना क्या है लाभ, क्या निकालना है सी के लाभ का हिस्सा। अगर आपको लाभ निकालना है तो क्या करना पड़ेगा मेरे दोस्तों, पूंजी और समय के अनुपात की आपस में गुणा करनी पड़ेगी।
बात क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर। तो एबीसी के प्रॉफिट का रेशियो क्या है? मुझे एबीसी के इन्वेस्टमेंट का अनुपात दिया है, समय का अनुपात दिया है, दोनों अनुपात की आपस में गुणा कर दो, डिवाइड नहीं करना यहां पर। तो आप कहोगे सर दो चौक आठ, दो की चार में गुणा आठ, बी का देखेंगे, बी का इन्वेस्टमेंट तीन है, समय दो है, तीन दूनी छह अनुपात। सी का देखेंगे, सी का मेरे दोस्त इन्वेस्टमेंट पांच है और ये तीन है, पांच तिया पंद्रह, आठ अनुपात छह अनुपात पंद्रह आ जाएगा। तीनों की गुणा कर दी हमने, दोनों तीनों रेशियो की। अब बोला यह गया है कि ए और बी के लाभ का अंतर एक लाख छियासी हजार है, सी का लाभ का हिस्सा बताओ। और ए और बी के लाभ का अंतर है कितना? ए का लाभ आठ है, बी का छह, तो इनके लाभ का डिफरेंस है दो यूनिट। अब दो की जो वैल्यू है वो एक लाख छियासी हजार रुपए है, तो एक की वैल्यू क्या आएगी? तिरानवे हजार दो से कितनी बार जाएगा? दो नाम अट्ठारह, दो तिया छह, एक की वैल्यू आ गई तिरानवे, नाइन्टी थ्री थाउजेंड, तिरानवे हजार रुपए। पूछा है सी का हिस्सा, सी का हिस्सा है पंद्रह यूनिट, तो पंद्रह की वैल्यू भी क्या होगी? पंद्रह गुणा तिरानवे हजार रुपए। पंद्रह गुणा तिरानवे हजार कितना आएगा मेरे दोस्तों? पंद्रह निम्मा एक सौ पैंतीस और पंद्रह तिया पैंतालीस, तेरह पिचानवे आ जाएगा। तेरह सौ पचास प्लस पैंतालीस, तेरह पिचानवे ट्रिपल जीरो। बोलिए, मुझे लगता है आपको ये बात बहुत अच्छी तरीके से समझ में आई है। आसान सवाल है मेरे प्यारे भाई। आगे चलेंगे, अगला टाइप, अगला टाइप, नेक्स्ट टाइप एक ही क्वेश्चन कराऊंगा मेरे दोस्तों। टाइप जो है आपका कौन सा है? सेवन है, सिक्स है, ठीक है भाई, ये जो टाइप आपका सिक्स है, बनाएंगे। अगला सवाल CPO के पेपर का सवाल है मेरे दोस्तों, दान देने वाला क्वेश्चन। आपने मॉक टेस्ट अगर लगाए होंगे तो आपने ये वाला सवाल जरूर देखा होगा भाई। लाइक कर देंगे जितने भी वीडियो पढ़ रहे हैं, जितने भी बच्चे पढ़ रहे हैं वीडियो को, सभी भाई। वन स्पॉट सॉल्यूशन है ये वीडियोस। आज का चैप्टर बिल्कुल मक्खन है, वो तो है ही। ए और बी ने बिजनेस में सात पांच के अनुपात में पैसा इन्वेस्ट, इन्वेस्ट किया। ए और बी ने पैसा लगाया है बिजनेस में सात पांच के अनुपात में। कुल लाभ का पंद्रह परसेंट दान के लिए जाता है। बोला गया है कुल प्रॉफिट का पंद्रह परसेंट दान में चला जाता है और लाभ में ए का हिस्सा उनसठ सौ पचास रुपए, लाभ में ए का हिस्सा उनसठ सौ पचास रुपए है, तो कुल लाभ कितना है? देखिए कुछ लोग अच्छी कंपनी वाले भी होते हैं, जैसे एक कंपनी को कुल लाभ हुआ सौ परसेंट, कितना लाभ हुआ? कुल लाभ हुआ एक कंपनी को सौ परसेंट। तो उन्होंने बोला कि भाई हमें जितना भी लाभ होगा उसका हम पंद्रह परसेंट दान दे देंगे। अगर सौ परसेंट लाभ में से पंद्रह परसेंट दान दे देंगे तो बचा कितना? पिचासी परसेंट बचा। और बोला इसी पिचासी परसेंट को हम आपस में बांट लेंगे। तो इस पिचासी परसेंट लाभ को दो लोग हैं ना, बिजनेस दो लोगों ने शुरू किया, ए और बी ने, ए और बी आपस में बांटेंगे। अच्छा, ए और बी ने पैसा सात पांच के अनुपात में लगाया है। ए और बी ने पैसा किस अनुपात में लगाया? सात पांच के अनुपात में। तो ए और बी पैसा भी इसी अनुपात में बांटेंगे। जिस रेशो में पैसा इन्वेस्ट किया उसी रेश, उसी रेशो में वो प्रॉफिट को बांटेंगे। पिचासी परसेंट उनको प्रॉफिट बांटना है मेरे दोस्तों, ए और बी के बीच बांटा जाएगा सात पांच के अनुपात में, तो ए को कितना मिलेगा? जवाब दो। तो भाई ए को मिलना चाहिए सात यूनिट, सात यूनिट मिलना चाहिए। आउट ऑफ टोटल, टोटल कितना? सात पांच बारह, तो पिचासी परसेंट का सात बटे बारह ए को मिलना चाहिए। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। और लाभ में ए को मिला कितना? मैंने ए का ही क्यों निकाला? क्योंकि सवाल में दिया ही है कि लाभ में ए का जो हिस्सा है वो उनसठ सौ पचास रुपए है। बस ये हो गया मेरे दोस्तों। अब यहां से मुझे सॉल्व कर लेना है। मुझे क्या निकालना है? कुल लाभ निकालना है। सौ परसेंट हमें निकालना है। सौ परसेंट बताओ कैसे देखेंगे? देखो काट भी सकते पर साफ साफ दिख रहा है। अगर मैं पिचासी की सात में गुणा करूं, 560 और 35, पांच सौ पिचानवे, पांच सौ पिचानवे से पांच हजार नौ सौ पचास दस बार कट जाएगा। ऊपर क्या बचा? कुछ नहीं बचा, एक परसेंट बचा, एक परसेंट। नीचे क्या है? बटे बारह, बटे बारह की जब उधर गुणा होगी तो बारह दुसाम एक सौ बीस हो जाएगा। एक परसेंट एक सौ बीस रुपए है, कुल लाभ सौ परसेंट है, दो जीरो सौ से गुणा कर दो बारह हजार रुपए, तो कुल लाभ बारह हजार रुपए है। बी ऑप्शन ये आंसर है। समझ में आया? आसान क्वेश्चन है, मुझे लगता है इस क्लास को पढ़ने वाला सारा बच्चा इस सवाल को कर लेगा। ओके जी, अगला टाइप अब आपके सामने आ गया भाई मेरे, अगला टाइप, चलिए ध्यान से सुनेंगे। अगला टाइप नेक्स्ट, दो क्वेश्चन कराऊंगा इस पे अब। टाइप सेवन, चलो आओ, कांस्टेबल के पेपर का सवाल, कुछ भी नहीं, सबसे मक्खन सवाल।
सबसे मक्खन, तीन साझेदार एबीसी ने दो तीन चार के अनुपात में लाभ कमाया। तीन साझेदार हैं एबीसी, उन्होंने दो तीन चार के अनुपात में लाभ कमाया। एक नया साझेदार डी शामिल हो गया, एक नया बंदा आया डी, जिसने ए और सी प्रत्येक के हिस्सों में से आधा हिस्सा ले लिया, जिसने ए और सी दोनों के हिस्सों में से आधा हिस्सा ले लिया। अगर डी का हिस्सा लाभ में अब सौ रुपए है, लाभ में डी का हिस्सा सौ रुपए है, तो पूछा है कुल लाभ ज्ञात करें, कुल प्रॉफिट ज्ञात करें। सवाल में पेन तक उठाने की जरूरत नहीं है, सुनो। तीन पार्टनर हैं एबीसी, उन्होंने बिजनेस में दो तीन चार के अनुपात में लाभ कमाया। क्या है ये लाभ? लाभ है, दो तीन चार के अनुपात में लाभ कमाया। एक नया बंदा आया डी, बोला ए और सी से इधर आ, ए और सी से इधर आ भाई, ए और सी प्रत्येक के हिस्सों में से आधा हिस्सा लूंगा मैं, ये ए है ये सी है, दोनों से आधा आधा प्रॉफिट दो मुझे, दोनों आधा आधा प्रॉफिट दो मुझे। देखो टोटल प्रॉफिट तो कितना हुआ, टोटल प्रॉफिट हुआ है दो तीन पांच चार नौ, टोटल प्रॉफिट तो नौ यूनिट हुआ है एबीसी को मिला के, टोटल तो नौ यूनिट हुआ है। अब डी आया, डी बोला ए और सी को बाजू में ले जाके भाई आधा आधा लूंगा दोनों से, तो दो का आधा क्या होता है, दो का आधा एक, सी का प्रॉफिट है चार, चार का आधा क्या होता है, चार का आधा होता है दो, भाई दो का आधा एक होता है, चार का आधा दो होता है। यानी मेरे दोस्तों डी ने कितना ले लिया, डी ने कितना ले लिया प्रॉफिट, एक और दो तीन, डी ने तीन यूनिट प्रॉफिट ले लिया। भाई ए का आधा एक रुपए और सी का आधा दो, एक और दो तीन, डी ने तीन यूनिट ले लिया और लाभ में डी का हिस्सा है कितना, सौ रुपए। अगर तीन यूनिट का मतलब सौ रुपए है तो कुल लाभ तो नौ यूनिट है, तीन का तीन गुना, तीन तिया नौ, तो सौ का भी तीन गुना होना चाहिए तीन सौ रुपए। तो तीन सौ रुपए मेरे दोस्तों ये इस सवाल का आंसर है, डी ऑप्शन। ठीक है, ए और सी प्रत्येक से आधा आधा लिया, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं कि दो और चार छह, दोनों का आधा ले लिया, दो और चार छह, छह का आधा तीन ले लिया, दो चार छह, छह का आधा तीन ले लिया, तीन की वैल्यू सौ है, नौ की वैल्यू तीन सौ। मुझे लगता है बात आपको बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आई है। एक और सवाल हम आपसे पूछेंगे इसी पर बेस्ड, उन्नीसवां करेंगे, ये यूपी पुलिस दरोगा के पेपर का है 2021 का, बनाओ।
जितने भी भाई पढ़ रहे हैं वीडियो को साथ साथ लाइक करते चलें भाई, सारे टाइप्स मैं आपको कवर करवा रहा हूं, बनाएं। देखते हैं कौन बालक इस सवाल को कर पाएगा। अच्छा सवाल है ये, बढ़िया। अशोक, भरत और चंद एक साझेदारी में निवेश करते हैं। तीन लोग हैं, अशोक, भरत और चंद। एक बिजनेस शुरू करते हैं, व्यवसाय शुरू करते हैं। अशोक पूरी पूंजी का एक तिहाई योगदान देता है, यानी कि पूरे बिजनेस में जितना पैसा लगा है उसका एक तिहाई अशोक ने दिया है। अगर एक तिहाई का मतलब क्या होता है, एक बटे तीन, यानी कि अगर पूरे बिजनेस में तीन रुपए लगाए गए हैं तो उसमें से एक रुपए जो है वो अशोक ने दिया है, जबकि भरत उतना ही योगदान देता है जितना अशोक और चंद योगदान करते हैं। लाइन इंपॉर्टेंट है, भरत उतना ही योगदान दे रहा है जितना अशोक और चंद योगदान करते हैं, यानी कि भरत ने जो पैसा इन्वेस्ट किया है वो अशोक प्लस चंद दोनों ने मिलाकर किया है। भरत का जो इन्वेस्टमेंट है वो अशोक और चंद का मिला के है। भरत ने उतना योगदान दिया जितना अशोक और चंद मिलकर करते हैं। साल के एंड में प्रॉफिट हुआ छियानवे हजार, साल के एंड में छियानवे हजार का प्रॉफिट हुआ, तो चंद को कितना हिस्सा मिला होगा? इस सवाल में समय का कोई जिक्र नहीं है, यानी कि जिस रेशो में उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया होगा, जिस रेशो में उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया होगा लाभ भी उसी अनुपात में होगा। तो बस मुझे यह पता लगाना है कि इन तीनों ने मेरे दोस्तों पैसा लगाया किस अनुपात में है, इन्वेस्टमेंट किस अनुपात में किया है, बस मुझे यह पता लगाना है। करके बताओ जल्दी से, जल्दी से करके बताओ। सोलह हजार रुपए बता रहे हैं, बहुत बढ़िया। अशोक पूरी पूंजी का एक तिहाई योगदान करता है, जबकि भरत उतना योगदान करता है जितना अशोक और चंद करते हैं। यानी कि अगर जैसे जैसे मेरे दोस्तों टोटल तीन है, जैसे अगर टोटल तीन यूनिट लगाए तो तीन में से अशोक ने लगाया है एक। अगर टोटल तीन यूनिट बिजनेस में पैसा लगाया तो अशोक ने लगाया है एक, तो भाई इन दोनों ने मिलकर फिर कितना लगाया है? ये भरत और चंद ने मिलकर कितना लगाया मेरे दोस्तों? दो। भरत और चंद ने मिलकर कितना पैसा लगाया होगा? अगर टोटल एक है तो इन दोनों ने मिलकर कितना लगाया मेरे दोस्तों? दो, दो, एक और दो तीन। और मेरे दोस्तों यहां से मैं देख सकता हूं कि अगर इधर भरत और चंद का डिफरेंस कितना है, भरत और चंद का डिफरेंस है अशोक के बराबर। अशोक का शेयर कितना है? अशोक का शेयर कितना है? वन। यानी कि जोड़ के तो दो आना चाहिए, घटा के एक आना चाहिए। ऐसी दो संख्या जोड़ के दो आए, घटा के एक आए, तो भरत का क्या आएगा? जोड़ के आधा कर दो, तीन बटे दो। चंद का क्या आएगा? दो में से एक को घटा के आधा कर दो, एक बटे दो, ये आ गया। इन दोनों को जोड़ूंगा दो आएगा, घटाऊंगा मेरे दोस्तों एक आएगा, ये आ गया रेशियो।
ये रेशियो हो गया। थोड़ा सा दिमाग लगाना है, थोड़ा सा सोचना है, बहुत ज्यादा सोचने की जरूरत इसमें नहीं है, ठीक है ना। जोड़ के दो आना चाहिए, घटा के तीन बटे दो और एक बटे दो। पूरे रेशियो को जब मैं दो से गुणा कर दूंगा, बट मैंने बोला रेशियो को फ्रैक्शन में नहीं लिखते, बटे दो यहां भी आ रहा है, बटे दो, पूरे रेशियो को दो से गुणा कर दो। जब मैं पूरे अनुपात को दो से गुणा कर दूंगा तो क्या आ जाएगा, ये दो अनुपात तीन अनुपात एक, दो अनुपात तीन अनुपात एक, ये आ गया मेरे दोस्तों तीनों के इन्वेस्टमेंट का अनुपात। प्रॉफिट भी इसी अनुपात में बांटा जाएगा। चंद का शेयर पूछा है, चंद का शेयर कुल प्रॉफिट हुआ है छियानवे हजार रुपए, नाइन्टी सिक्स थाउजेंड। चंद भाई साहब का पूछा है, चंद भाई साहब का है एक यूनिट, एक unit out of total, total कितना है छह, दो तीन पांच एक छह, तो छियानवे हजार का एक बटे छह, यही आ गया सोलह हजार रुपए, आंसर बी ऑप्शन, सोलह हजार रुपए। मुझे लगता है कि आप ऐसे टाइप के सवालों को कर लेंगे। अब अगला सवाल दोस्तों आपके सामने आएगा, अगला सवाल, सवाल नंबर है आपके सामने नेक्स्ट, अगला टाइप, टाइप एट बनाएंगे जी फटाफट। स्वाति बयालीस हजार रुपए के साथ बिजनेस शुरू करती है। पांच महीने के बाद बानी स्वाति के साथ उसके भागीदार के रूप में जुड़ जाती है। एक साल के बाद लाभ को स्वाति और बानी के बीच दो पांच के अनुपात में बांटा जाता है। बानी ने कितनी धनराशि का योगदान दिया? बानी ने, बानी ने कितनी धनराशि का योगदान दिया? यानी कि इस सवाल में पूछा क्या है, इस सवाल में आपसे इन्वेस्टमेंट के बारे में पूछा गया है। जब इस सवाल में इन्वेस्टमेंट के बारे में पूछा गया है तो मुझे पता है प्रॉफिट के रेशियो को टाइम के रेशियो से भाग देना पड़ेगा, सिंपल सी बात। स्वाति ने बयालीस हजार रुपए के साथ एक बिजनेस शुरू किया, ठीक, कोई प्रॉब्लम नहीं। पांच महीने के बाद बानी भी आ गई, तो दो लोग हैं स्वाति और बानी, इन्होंने एक बिजनेस शुरू किया है। लाभ प्रॉफिट किस अनुपात में बांटा गया? स्वाति और बानी के बीच प्रॉफिट बांटा गया दो अनुपात पांच के रेशियो में बांटा गया। आप बोलोगे हाँ जी सर। स्वाति ने बिजनेस शुरू किया है, यानी कि स्वाति ने बिजनेस शुरू किया, बानी पांच महीने के बाद है, ये शुरू के पांच महीने बानी का कोई जिक्र नहीं है, यानी कि बानी ने जो पैसा है आखिर के सात महीने के लिए लगाया है। स्वाति ने तो पूरे के पूरे एक साल भर के लिए बारह महीने के लिए पैसा लगाया है। स्वाति पांच महीने, बानी जो है पांच महीने के बाद आई है, तो बानी ने बिजनेस पे पैसा लगाया है सात महीने के लिए। इन दोनों के अनुपात को भाग दे दीजिएगा, क्या आ जाएगा? दोनों की इन्वेस्टमेंट का रेशियो आ जाएगा। इन्वेस्टमेंट का आप बोलोगे हाँ जी सर, जब मैं भाग दूंगा तो दो बटे बारह तो ये एक बटे छह हो जाएगा, एक बटे छह, और ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाता है सात, और ये हो जाएगा छह पंजे तीस, सात रेशियो तीस मेरे दोस्तों आ गया भाई साहब मेरे क्या, ये आ गया इन्वेस्टमेंट का अनुपात। स्वाति ने कितना लगाया, बयालीस सौ रुपए, तो सात की जो वैल्यू है बयालीस सौ रुपए है मेरे दोस्तों, कितने गुना, छह सौ गुना, तो तीस की वैल्यू भी छह सौ गुना होगी अट्ठारह हजार रुपए। अट्ठारह हजार रुपए लगाया है बानी ने, ए ऑप्शन आंसर। सब बच्चों को आया है समझ में? एक और सवाल लेंगे मेरे प्यारे भाई ऐसा ही, फिर आखिरी टाइप में आपको पढ़ाऊंगा। अगला सवाल, सवाल नंबर 21 बनाएं। सवाल नंबर 21 आपके सामने, बहुत ही जबरदस्त, ये बहुत ही प्यारा सवाल है भाई साहब। इस सवाल की जितनी तारीफ करी जाए उतना कम है। पुलिस के ही पेपर का पूछा हुआ सवाल है, अलग स्टेट का बताएं। मोहित, रोहित और आयुष एक बिजनेस में साझेदार हैं, तीन लोग हैं, मोहित, रोहित और आयुष, ये तीनों एक बिजनेस में साझेदार हैं। मोहित जिसका पैसा पांच महीने के लिए इस्तेमाल किया गया है, लाभ का एक बटे सोलह दावा करता है। रोहित का पैसा चार महीने के लिए इस्तेमाल किया गया है, एक बटे तीन लाभ का दावा करता है। आयुष ने दस महीने के लिए पंद्रह सौ सैंतीस रुपए का निवेश किया। मोहित और रोहित ने कितने पैसे का योगदान दिया? इस सवाल में आपसे क्या पूछा है, इन्वेस्टमेंट पूछा है। अगर इन्वेस्टमेंट पूछा है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पूंजी के रेशियो को समय के रेशियो से भाग देना पड़ेगा। यही बात है, क्लियर? आप बोलोगे हाँ जी सर क्लियर है। एक बात ध्यान से सुनेगा, सबसे पहले एक एक स्टेप को ढंग से पढ़ेंगे। मोहित का पैसा इन्वेस्ट किया गया पांच महीने के लिए, पांच महीने के लिए। रोहित का पैसा इन्वेस्ट किया गया चार महीने के लिए। आयुष तीसरा बंदा, आयुष का पैसा इन्वेस्ट किया गया दस महीने के लिए। ये तीनों के समय का अनुपात आ गया, सवाल में साफ साफ दिया हुआ है। आप कहोगे सर सॉरी पूंजी नहीं लाभ का, सवाल में आपको इन्वेस्टमेंट निकालना है ना, तो लाभ के रेशियो को भाग देना पड़ेगा समय के अनुपात से। अब आप कहोगे सर लाभ का रेशियो तो दिया ही नहीं है, लाभ का रेशियो बेटे निकालना पड़ेगा, बहुत लॉजिकल है। तीन बंदे हैं मोहित, रोहित, आयुष। मोहित जो है, जो हमारा मोहित है वो लाभ का एक बटे सोलह दावा करता है, यानी कि मोहित ये कहता है कि अगर सोलह रुपए का लाभ हुआ है तो उसमें एक रुपया मेरा है।
फिर जो रोहित है, जो दूसरा बंदा रोहित, वो कहता है कि भैया जितना लाभ हुआ उसका एक बटे तीन मेरा है, बाकी आयुष को चला जाएगा। तो मुझे यहां पे बटे सोलह भी करना है, बटे तीन भी करना है। तो कैलकुलेशन को कम करने के लिए सोलह और तीन का एलसीएम मैंने मान लिया कि टोटल जो प्रॉफिट है अड़तालीस है। मैंने टोटल प्रॉफिट अड़तालीस मान लिया कि माना कुल लाभ अड़तालीस रुपए का है। मोहित कह रहा भाई मैंने पैसा पांच महीने के लिए लगाया है, मुझे एक बटे सोलह दो लाभ का, लाभ का एक बटे सोलह मिलना चाहिए। तो 48 का एक बटे सोलह क्या आएगा? अगर मैं 48 का एक बटे सोलह करूंगा तो कितना आएगा? तीन रुपए। तो मोहित को देना पड़ेगा तीन रुपए। रोहित का पैसा चार महीने के लिए इस्तेमाल किया है, रोहित कहता है मुझे एक बटे तीन लाभ दो। अब 48 का एक बटे तीन क्या होता है? सोलह। सोलह रुपए दो रोहित को। अब बचा कितना मेरे दोस्तों? बचा कितना मेरे दोस्तों? तो 48 में से तीन और सोलह उन्नीस हो गया। तो 48 में से 19 घटाइएगा तो बचा 29 रुपए लाभ। 29 रुपए लाभ आयुष को दो। आयुष को कितना लाभ दो? 29 रुपए। तो तीनों के लाभ का अनुपात आ गया। ये आपको अनुपात निकालना पड़ेगा। निकाल लिया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही निकाल लिया। अब आपसे पूछा है मेरे प्यारे बच्चे यहां पर इन्वेस्टमेंट के बारे में, इन्वेस्टमेंट के बारे में मुझसे पूछा गया है। चलो देखो मेरे पास दो रास्ते हैं, या तो मैं सवाल को पूरा सॉल्व कर लूं, या फिर मैं देखो आपसे सवाल पूछेगा मोहित, मोहित और रोहित का शेयर, मोहित और रोहित का शेयर आप किसी एक आदमी का ही निकाल लो जो आपको पसंद आए। देखो हर एक में अलग अलग है, मोहित का शेयर हर ऑप्शन में अलग अलग है, हर विकल्प में। तो मैं मोहित का ही निकाल लेता हूं, उसी से आंसर आ जाएगा, रोहित के निकालने की जरूरत ही नहीं। सवाल में दिया क्या है? सवाल में आपको यह दिया है कि आयुष ने 10 महीने के लिए पंद्रह सौ सैंतीस रुपए लगाए, मुझे आयुष का शेयर दिया है, तो मैं ध्यान ही मोहित और आयुष पे देता हूं। इस सवाल को, इस सवाल में रोहित को ऐसे इग्नोर कर दो जैसे लोग कोरोना में बॉलीवुड की फिल्मों कर रहे थे, कोई जरूरत नहीं है, केवल मोहित और आयुष पे ध्यान दीजिए। आप बोलोगे सर ध्यान पूरा प्रॉपर है, कर दो कैंची की गुणा, सर ये आ जाएगा तीन दो साम तीस और ये आ जाएगा पांच गुणा उनतीस, है भी तीस अनुपात पांच गुणा उनतीस, और पांच से उनतीस छह बार चला जाए, पांच से तीस छह बार चला जाएगा, छह रेशियो उनतीस। ये क्या आ गया? ये मेरे दोस्तों इनके इन्वेस्टमेंट का, इनकी पूंजी का अनुपात आ गया। आप बोलोगे हाँ जी सर। आयुष ने कितना पैसा लगाया है? आयुष ने पैसा लगाया पंद्रह सौ सैंतीस रुपए, तो उनतीस की वैल्यू पंद्रह सौ सैंतीस रुपए, कितने गुना भाई? उनतीस पंजे एक सौ पैंतालीस बचा आठ, उनतीस ते सतासी, तिरपन गुना, तिरपन गुना आप बोलोगे हाँ जी सर। तो छह की वैल्यू भी तिरपन गुना होनी चाहिए, तो छह का तिरपन गुना करूंगा तो तीन सौ अठारह।
तीन सौ और छह तीन अठारह, तीन सौ अट्ठारह रुपए मोहित ने लगाया है। तीन सौ अट्ठारह रुपए एक ही ऑप्शन में दिख रहा है, यही आंसर है बी ऑप्शन। मोहित चौहान कह रहे हैं मुझ पर ध्यान नहीं दीजिए, नहीं देंगे ध्यान आप पे। बताओ है कि नहीं मजेदार, बेहतरीन प्रश्न एक नंबर का। इसी के साथ ये टाइप समाप्त। अब आपके सामने लास्ट टाइप आएगा मेरे दोस्तों, लास्ट टाइप, और इसको बड़े ढंग से समझिएगा, ठीक। टाइप नंबर है आपके सामने नौ, नौ ही है ना जी। UP Police Constable का क्वेश्चन फटाफट करेंगे, जल्दी से करेंगे प्रीवियस ईयर। और मेरे पास इस सवाल को करने की एक ऐसी ट्रिक है जबरदस्त कि आपको कुछ लिखना नहीं पड़ेगा, आप सीधा आंसर लगाओगे, आंसर सीधा आंसर लगाओगे दोस्त। बनाएं, तीन साझेदार एक्स वाई जेड ने लाभ साझा किया, तीन लोग हैं एक्स वाई और जेड, इन तीन लोगों ने मेरे दोस्तों बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट किया, तीन लोगों ने। कुल लाभ तीन हजार था, कुल लाभ कितना था? तीन हजार था। एक्स का हिस्सा जेड से चार सौ कम है, वाई का हिस्सा जेड से दो सौ कम है। एक्स वाई जेड के प्रॉफिट का अनुपात ज्ञात करें। ध्यान से सुनेगा मेरे दोस्तों, फिर से मैं आपको बता रहा हूं, तीन लोग हैं एक्स वाई और जेड, इन्होंने प्रॉफिट को आपस में बांटा। बोला एक्स का हिस्सा जेड से चार सौ कम है, एक्स का जो हिस्सा है वो जेड से चार सौ कम है, ठीक, और वाई का जो हिस्सा है वो जेड से दो सौ कम है, वाई का हिस्सा जेड से दो सौ कम है। आपसे पूछा है उन्होंने पैसा किस अनुपात में बांटा है। अगर आप इस सवाल को बेसिक से करेंगे तो ऐसे क्वेश्चन बनाएंगे कि भाई टोटल कितना है, टोटल है x plus Y plus Z तीन हजार। अगली क्वेश्चन कि भाई एक्स का जो हिस्सा है जेड से कितना कम है, चार सौ कम है। फिर अगली क्वेश्चन कि वाई का हिस्सा जो है जेड माइनस वाई दो सौ रुपए। इन तीनों इक्वेशन को सॉल्व करोगे, ऐसा नहीं करना। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए भाई टोटल कितना है तीन हजार रुपए, टोटल कितना है मेरे दोस्तों तीन हजार रुपए। आप बोलोगे हाँ जी सर टोटल तीन हजार रुपए है, ठीक है जी। बेस सेम होना चाहिए, देखो एक्स भी जेड, एक्स को जेड से चार सौ रुपए कम मिला है, वाई को जेड से दो सौ रुपए कम मिला है, एक्स को जेड से चार सौ रुपए कम मिला है, वाई को जेड से दो सौ रुपए कम मिला है, ठीक है भाई। आप बोलोगे हाँ सर दोनों का बेस दोनों जेड से कम है, दोनों का बेस जेड है।
टोटल तीन हजार है। देखो एक्स को जेड से चार सौ रुपए कम मिला है, वाई को जेड से दो सौ रुपए कम मिला है। कम बाद में कर लेना, ये कम आप बाद में कर लेना। अभी ये 400 प्लस 200, 400 और 200 कितना होता है, 600 रुपए। अभी मेरे दोस्तों ये हो गया 3600। 3600 को तीनों में बराबर बराबर बांट दो, 3600 को तीनों में बराबर बराबर बांट दो, 1200 1200 1200, तीनों को आपस में बराबर बराबर बांट दो, 1200 1200 1200, ये हो गया 3600 रुपए। क्लियर है? बराबर तीन लोग हैं, तीनों में बराबर बराबर बांटता, 1200 1200 1200 होता, लेकिन बराबर थोड़ा ना बंटना है। पैसा तो एक्स को 400 रुपए देना, आप 600 कम कर लो, एक्स को 400 कम देना है, वाई को 200 कम देना है मेरे दोस्तों, यानी कि एक्स का शेयर कितना है 800 रुपए, जेड का शेयर कितना है मेरे दोस्तों 1000 रुपए, वाई का शेयर 1000 रुपए, जेड का कितना है 1200 रुपए। रेशियो कितना आएगा दोस्तों, रेशियो आएगा चार पांच छह आंसर, चार पांच छह, चार पांच छह। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको इतना भी आपको बार बार हजार लिखने की जरूरत ही नहीं है दोस्तों, बहुत बेहतरीन ट्रिक है, हजार लिखने की जरूरत ही नहीं है। आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है कि सब जो नंबर हैं, ये जो भी नंबर हैं सब सौ से कट रहे हैं, सौ से, है ना। सभी में दो जीरो आ रही है, सभी में दो जीरो हटा लो आप, सभी में दो जीरो हटा लो, ये रह जाएगा। आप बोलोगे हाँ जी सर यही रह जाएगा, यही रह जाएगा। टोटल अगर तीस है तो एक्स को जेड से चार कम है, वाई को जेड से दो कम है। एक्स को चार रुपए कम देने हैं, वाई को दो रुपए कम देने हैं, इनको कम देते रहना बाद में, अभी कमी मत करो, अभी सबको बराबर बराबर बांटो। हमें छह रुपए कम देने, छह रुपए हम बाद में कम कर देंगे, अभी सभी को बराबर बराबर दे दो। अभी छह रुपए ज्यादा दे दो, तीस और छह छत्तीस, छत्तीस को तीन लोग में बराबर बराबर बांटोगे तो आज क्या हो जाएगा, बारह बारह बारह, ये हो गया। एक्स के चार रुपए कम कर दो मेरे दोस्तों, चार रुपए कम देने, वाई के दो रुपए कम कर दो, क्या हो गया मेरे दोस्तों, आठ हो गया। ये कितना हो गया, दस हो गया, ये बारह हो गया। रेशियो क्या है, आठ दस बारह का, चार पांच छह। जबरदस्त सवाल है, बेहतरीन तरीका, इसका आनंद आपको अगले सवाल में आएगा। जैसे ये वाला करो, बताएं। एक और सवाल आपसे पूछते हैं ऐसा ही, वो तो पुराना क्वेश्चन हो गया ना, लेटेस्ट वाला आपसे पूछते हैं। अरविंद बिलाल और कारमेन, अरविंद बिलाल और कारमेन ने बिजनेस में उनचास हजार रुपए का निवेश किया। अरविंद बिलाल से पांच हजार रुपए अधिक निवेश करता है, बिलाल कारमेन से चार हजार रुपए अधिक निवेश करता है। अट्ठानवे हजार के कुल लाभ में बिलाल को कितनी धनराशि प्राप्त होगी, ये क्वेश्चन है, जबरदस्त सवाल। देखते हैं कितने बालक इस सवाल को कर पाएंगे। एक बिजनेस में अरविंद, बिलाल और कारमेन ने पैसा लगाया है, कितना पैसा लगाया, उनचास हजार रुपए का निवेश किया है।
सिंपल सी बात है कि जिस रेशो में उन्होंने पैसा लगाया होगा, पैसा भी उस, लाभ भी उसी रेशो में बांटा जाएगा। तो बस मुझे इस सवाल में यह पता लगाना है कि अरविंद, बिलाल और कारमेन ने पैसा किस रेशो में इन्वेस्ट किया है। ठीक, अब अगर मैं इक्वेशन बनाऊंगा तो पागल हो जाऊंगा। देखो ये सारे जो के सारे जो नंबर हैं सब हजार से कट रहे हैं, हजार से काट लो मेरे दोस्तों, ये हजार से काट लीजिए। यानी कि मैं कह सकता हूं कि अरविंद, बिलाल और कारमेन ने टोटल कितना पैसा लगाया है? टोटल पैसा लगाया है उनचास रुपए, टोटल उनचास रुपए। अरविंद ने बिलाल से पांच रुपए अधिक निवेश किया है। अरविंद ने बिलाल से कितना पैसा लगाया ज्यादा? पांच रुपए ज्यादा लगाया है। आगे क्या बोला है? बिलाल ने कारमेन से चार रुपए ज्यादा इन्वेस्ट किया है। बिलाल ने कारमेन से चार रुपए ज्यादा इन्वेस्ट किया है। तीनों का शेयर आपको निकालना है, तीनों का इन्वेस्टमेंट आपको निकालना है। मैंने क्या बोला, एक ही आदमी से तुलना करनी चाहिए, एक ही आदमी से, अलग अलग से नहीं। यहां अरविंद को बिलाल से पांच रुपए ज्यादा है, बिलाल को कारमेन से चार रुपए ज्यादा, गलत बात है। एक बात मुझे खुद बताओ, अगर अरविंद को बिलाल से पांच रुपए ज्यादा मिले हैं और बिलाल को कारमेन से चार रुपए ज्यादा मिले, तो मैं ऐसा नहीं कह सकता पांच चार नौ, मैं ऐसा नहीं कह सकता पांच चार नौ डायरेक्ट कि अरविंद को, अरविंद को कारमेन से नौ रुपए ज्यादा मिले होंगे। क्या मैं ऐसा सीधा सीधा नहीं कह सकता? बोलिए। पांच, अगर अरविंद को बिलाल से पांच रुपए ज्यादा मिले, बिलाल को कारमेन से चार रुपए ज्यादा मिले, तो अरविंद को कारमेन से पांच चार नौ रुपए ज्यादा मिले होंगे। आप बोलोगे हां जी सर बिल्कुल सही कह सकते हैं साफ साफ। टोटल कितना पैसा बांटा गया? उनचास, उनचास रुपए टोटल बांटा गया। अरविंद को नौ रुपए फालतू देने हैं, बिलाल को चार रुपए फालतू देने हैं। बेटे फालतू तो बाद में देते रहना, अभी फालतू का चक्कर मत पालो। ये जो नौ और चार तेरह रुपए हैं, ये तेरह रुपए फालतू बाद में देते रहना, अभी फालतू मत दो। अभी तीनों को बराबर बराबर दे दो, छत्तीस में से छत्तीस में तीनों को बराबर बराबर दे दो, बारह बारह बारह, तीनों को बराबर बारह बारह बारह, बराबर बराबर हो गया। आप बोलोगे हाँ जी सर हो गया। जब बराबर बराबर हो गया, लेकिन मेरे दोस्तों अरविंद को तो नौ रुपए ज्यादा देने, नौ रुपए ज्यादा कर दो, बिलाल को चार रुपए ज्यादा देने, चार ज्यादा कर दो। आप बोलोगे हाँ जी सर। ये तीनों का मेरे दोस्तों इन्वेस्टमेंट आ गया बारह नौ इक्कीस, इक्कीस अनुपात सोलह अनुपात बारह। बेहतरीन तरीका, इससे बेहतरीन तरीका पूरी दुनिया में करने का उपलब्ध नहीं है। जब तीनों का अनुपात आ गया, जो मर्जी आए वो निकाल लो। कुल प्रॉफिट कितना हुआ? कुल प्रॉफिट हुआ अट्ठानवे हजार रुपए कुल प्रॉफिट। पूछा इस कुल प्रॉफिट में से बिलाल का हिस्सा कितना है? कुल प्रॉफिट में से बिलाल का हिस्सा है सोलह यूनिट, सोलह यूनिट।
आउट ऑफ टोटल, टोटल तो उनचास है, टोटल उनचास है, तो उनचास दूनी अट्ठानवे, तो सोलह दूनी बत्तीस हजार रुपए बिलाल का शेयर है। ऑप्शन क्या है? डी। बताइए मजा आया कि नहीं? अगर आपको ये सवाल समझ में आया और आपको इस सवाल को करने में मजा आया है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टाइप है, तो एक सवाल ऐसा ही आपके लिए है होमवर्क प्रैक्टिस के लिए। ऐसा ही दोस्तों एक सवाल आप लोगों के लिए है होमवर्क, और आप इस सवाल को सॉल्व करो और सॉल्व करने के बाद जो आंसर आता है वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, ठीक है जी। और इसी के साथ मेरे प्यारे भाई पार्टनरशिप के सारे टाइप खत्म होते हैं। इससे ऊपर का सवाल, इससे बाहर का सवाल आपके एग्जाम में नहीं आने वाला है, गारंटी हमारी है। लास्ट के दो क्वेश्चन करके मजा आया, चलो बहुत बढ़िया, ठीक। तो मैंने कर लिया आपको, देखो मैंने आपको बता दिया परसेंटेज, मैंने आपको NUMBER SYSTEM पढ़ाया, एलसीएम एचसीएफ पढ़ा दिया, लाभ हानि हमारा हो गया, छूट बट्टा हमारा हो गया, और क्या हो गया, समय और कार्य हमारा हो गया, और आज हमने पार्टनरशिप भी कर दी, ठीक है जी। अब कल सैटरडे है, वैसे तो कल की छुट्टी होती है, लेकिन कल भी हम आपकी क्लास लेंगे और कल मैं आपको टेस्ट करवाऊंगा बीस सवालों का। कल हम आपको एक टेस्ट सॉल्व कराएंगे बीस क्वेश्चंस का। हम भी तो देखें कि आप पढ़ क्या रहे हो, आप खुद से भी कुछ कर रहे हो, आपको आता कितना है। तो कल की क्लास में मैं आपको जो है टेस्ट सॉल्व करवाऊंगा ग्यारह बजे, बीस क्वेश्चंस का, बीस बाईस क्वेश्चन ही आपके पेपर में गणित से आने हैं, ठीक है भाई। इस सवाल का आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। पीडीएफ हमारी जो है टेलीग्राम चैनल पे अपलोड हो जाएगी इन सभी सवालों की, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम चैनल का, ठीक है भाई। एनर्जी से पढ़ें, मेहनत करते रहें। ठंडी का मौसम चल रहा है, ठंडी में दिन जल्दी निकल जाते हैं, रात सो के बिता देते हैं, तो समय ऐसे ही निकल जाएगा, पेपर आ जाएगा और आपके हाथ में कुछ नहीं रहेगा, ठीक है ना। इसकी उम्मीद बिल्कुल भूल जाओ कि चुनाव जीतने के बाद वैकेंसी आने वाली है दोबारा, ना, वैकेंसी दो हज़ार तीस से पहले नहीं आने वाली अगली कांस्टेबल की, लिख के ले लो। और बाकी वैकेंसी का तो कोई मतलब ही नहीं, ये ले लो आप लिख के हमसे। बिहार स्टेट बाजू में है, बिहार ने जितनी नौकरी देनी थी थोक के भाव में दे दी। सेंट्रल की तैयारी करने से आप डरते हो <laughs> और कोई रास्ता बचा नहीं। अंतिम प्रहार और आखिरी प्रहार करना है, क्योंकि इसके अलावा प्रहार करने के लिए हथौड़ा ही नहीं होगा, कहां करोगे प्रहार, ठीक है भाई साहब। जो बच्चे कांस्टेबल के आगे भी पढ़ाई करना चाहते हैं वो हमारे कैरिबल एप्लीकेशन पर वीओडी रिकॉर्डेड बैच को लेके पढ़ सकते हैं, अर्थमेटिक और एडवांस का सेपरेट।
बाइलिंगुअल बैच है, बिल्कुल बेसिक से धीरे धीरे करके मैं पढ़ाता हूं। जो 20 सवाल मैंने आपको एक डेढ़ घंटे में कराए, वहां मैं इसको तीन चार घंटे तक समझाता हूं धीरे धीरे करके, जिससे हर बच्चे को समझ में आए, ठीक है ना। अगर आपने बैच पूरा कर लिया तो आप प्री प्लस मेंस एक ही लेवल पे तैयार हो जाओगे, आपको दोबारा गणित पढ़ने की जरूरत नहीं है, चाहे भारत का कोई भी पेपर दें, ठीक है भाई। ये आज की क्लास थी, अगर आपको पसंद आई है तो इसको शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, कमेंट्स जरूर छोड़ें जो है लाइव स्ट्रीम पूरी हो जाने के बाद। दूसरी बात कि कुछ बच्चे बार बार कहते हैं सर डाउनलोड नहीं हो रही, डाउनलोड नहीं हो रही। डाउनलोड का ऑप्शन थोड़ी देर के बाद आएगा, ठीक है, वीडियो स्ट्रीम होने के। बोर्ड की पीडीएफ मैं डलवा दूंगा, आज मैं सेव करवा रहा हूं, ठीक है, बोर्ड की पीडीएफ डल जाएगी, आप परेशान ना हो। आज इतना ही, कल मिलेंगे ग्यारह बजे बढ़िया टेस्ट के साथ, जैसा पेपर में आने की उम्मीद है। बाय, धन्यवाद।